वेलकम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग। आपका अपने चैनल क्विक स्मार्ट टिप्स में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि हमने यूपीटेट 2021 के लिए साइंस पेपर टू की तैयारी शुरू कर दी है, जिसमें हम 28 नवंबर के लिए तैयारी कर रहे हैं। और सबसे पहले हमने अपना केमिस्ट्री का सेक्शन शुरू किया है और केमिस्ट्री में भी हमने सबसे पहले टॉपिक किया है पदार्थ, पदार्थ के समूह, पदार्थ का पृथक्करण, पदार्थ की संरचना और प्रकृति। ये तो पूरा एक लाइन में डिफाइन कर दिया है, लेकिन ये टॉपिक बहुत बड़ा है, इसमें काफ़ी सारे टॉपिक कवर अप होते हैं, जिसमें हमें पूरा एटम, मॉलिक्यूल, पूरी संरचना, डाल्टन की एटॉमिक थ्योरी, रदरफोर्ड की, मतलब पूरा सब कुछ अच्छे से समझना होता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। तो पहले मैराथन सेशन में हमने काफ़ी चीज़ें समझी। आज की जो मैराथन सेशन है केमिस्ट्री की दूसरे नंबर की मैराथन, आज की क्लास में हम काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें समझने वाले हैं। जैसे हमने एलिमेंट और कंपाउंड को समझा तो उनको थोड़ा और देखेंगे, साथ में आज हम समझने वाले हैं मिक्सचर क्या होता है। यहाँ से क्वेश्चन बनने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, होमोजीनियस मिक्सचर, हेट्रोजीनियस मिक्सचर, ये सारा देखने वाले हैं। और साथ में हम देखेंगे जो हमारे तत्व होते हैं, जो हमारे एलिमेंट होते हैं, उनके सिंबल क्या होते हैं। आपको एक से बीस तक के जो एलिमेंट हैं उनके एटॉमिक नंबर पता होने चाहिए बहुत ही अच्छे से। और साथ में हम देखेंगे कि किस तरह से हम कोई भी केमिकल फार्मूला बनाते हैं कंपाउंड में, यौगिक के रासायनिक सूत्र कैसे बनाते हैं, वो सारा हम अच्छे से समझेंगे। तो आज का मैराथन सेशन भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास। सबसे पहले हम समझेंगे पदार्थ क्या होता है, मैटर क्या होता है। जैसे अभी आप बैठकर फ़ोन देख रहे हैं तो जो फ़ोन है, पंखा आपका चल रहा है तो पंखा है, आप अगर बेड पर बैठे हैं तो बेड है। तो ये जो बेड है, फ़ैन है और आपका पंखा है, आप इन सब चीज़ों में एक चीज़ देखेंगे कि इन सब का एक वेट होगा। जैसे पंखा होगा वो आपका दस किलो का है, फ़ोन जो है वो हो सकता है आपका ग्राम में हो या किलो में हो, डिपेंड करेगा। जो आपका बेड है वो काफ़ी हैवी होगा। तो इन सब का एक वेट है, इनका सबका एक द्रव्यमान है। और ये सब जो वस्तुएँ हैं कुछ जगह भी घेर रही हैं, है ना। जैसे फ़ोन है, अगर आप उसको ज़मीन पर रखेंगे तो उसमें कुछ वॉल्यूम होगा, वो कुछ जगह घेरेगा, है ना, उसका कुछ आयतन होगा। सेम ऐसी पंखे का होगा, सेम ऐसी बेड का होगा। तो ऐसे जितने भी सब्सटेंस हैं आपके आसपास जिनमें मास है, द्रव्यमान है, और वो स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं, कुछ वॉल्यूम है उनका, कुछ आयतन है, कुछ जगह वो घेर रहे हैं, वो सारे सब्सटेंस क्या होते हैं, वो पदार्थ होते हैं, मैटर होते हैं। तो बस इतना ही याद रखना है, मैटर पदार्थ में आपके आसपास जितनी भी चीज़ें हैं दुनिया की, अगर उनमें कोई वेट है और वो कोई जगह घेर रही हैं तो वो सारे के सारे क्या हैं, पदार्थ हैं, मैटर हैं। Anything that has mass and occupy space, वो पदार्थ आपके मैटर होंगे जो स्थान घेरते हैं और जिनका द्रव्यमान होता है। और ये किससे बने होते हैं, ये आपके पार्टिकल कणों से बने होते हैं। अभी यहाँ एटम को नहीं लाएँगे, सिंपल बात कर रहे हैं किसकी, पदार्थ की। और पदार्थ के केस में हम यही बोलते हैं कि किससे बने हुए होते हैं, ये पार्टिकल कणों से बने होते हैं। जैसे अगर मैं आयरन, लोहे की बात करूँ तो लोहे के अंदर लोहे के कण हैं, है ना, तो लोहे के बहुत सारे कण हैं और उन कणों से मिलकर ये क्या बन जाता है, आपका पदार्थ मर जा, बन जाता है, आपका मैटर बन जाता है, जिसमें सॉलिड आ जाते हैं, लिक्विड आ जाते हैं, गैस आ जाती हैं, है ना। वो सारी चीज़ें बेसिक लेवल पर हैं, उनको मैंने इंक्लूड नहीं किया है। सबको पता है सॉलिड क्या होता है, लिक्विड क्या होता है ना, द्रव क्या होता है, और गैस सबको पता है क्या होता है। जो सॉलिड होता है उसमें जो पार्टिकल्स हैं, जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, वो बहुत पास पास होते हैं, है ना, और वहाँ पर जो इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस होता है वो कम होता है। लिक्विड में जो कण हैं, पार्टिकल्स हैं, वो दूर दूर होते हैं, और गैस में तो ये जो है बहुत ज़्यादा दूर होते हैं। ये वाली बात आपको याद रखनी है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है बेसिक लेवल पर। फिलहाल आपको समझ में आ गया होगा पदार्थ क्या है, मैटर क्या है। We can either see, touch, taste और फील। हम ये जो पदार्थ हैं इनको देख सकते हैं, जैसे आपके सामने टेबल रखी है, चेयर रखी है, आप उसको देख सकते हैं। हम इनको टच भी कर सकते हैं, सिंपल सा है। हम इनको टेस्ट भी कर सकते हैं। टेस्ट इन सेंस, अगर ब्रेड है तो ब्रेड भी क्या है, एक पदार्थ है, एक मैटर है, क्योंकि उसका भी एक भार होगा और वो भी एक जगह आयतन घेरता है, तो हम उसको टेस्ट भी कर सकते हैं। फील, फील का मतलब यहाँ से क्या है, आपके इमोशन वाली फीलिंग की बात नहीं हो रही, लव हेट उसकी बात नहीं हो रही। यहाँ पर फील से मतलब है जब हवा, हवा चलती है तो हवा आपका एक पदार्थ है, है ना। हवा का क्या होता है, एक मास भी होता है, और हवा जो है एक जगह घेरती है। कैसे आप बैलून होता है, बैलून को फुलाते हैं तो आप देखेंगे बैलून जो है वो जगह घेरता है, बढ़ जाता है, तो इसका मतलब हवा जो है उसमें एक आयतन भी है और उसका एक भार भी है, वेट भी है। तो वो जो हवा है वो हमें फील, वो हमें फील कराती है। तो जो पदार्थ होते हैं उनको हम फील भी कर सकते हैं। तो ये वाली बात भी आपको याद रखनी है। एग्जाम्पल के लिए चेयर, सॉइल, वाटर याद रखेंगे, एयर, हवा, मेटल, जितने भी धातु या अधातु हैं, जैसे नाइट्रोजन हो गए, क्लोरीन, फ्लोरीन, जितने भी धातु अधातु हैं, सारे आसपास चीज़ें पदार्थ हैं। क्यों? क्योंकि सबका एक मास है, द्रव्यमान है और कोई ना कोई जगह वो घेर रहे हैं। उसके अलावा जो नोट के अंदर याद रखनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि चार ऑप्शन देकर पूछेगा कौन सा पदार्थ नहीं है। तो हैप्पीनेस, पेन, दुख, ये सब चीज़ें नहीं आती आपकी मैटर में। शेडो, परछाई, परछाई थोड़े टाइम के लिए बनती है, हट जाती है। उसका आप कभी ये बोलते हैं कि मेरी परछाई दो किलो की है, तीन किलो की है, उसका कोई मास नहीं होता, ठीक है, वो कोई जगह नहीं घेरती, है ना। परछाई के ऊपर आप खुद खड़े हो सकते हैं, तो कोई जगह नहीं घेरी, वो तो सिर्फ एक इमेज आपको दिखाई दे रही है, है ना, एक छाया आपको दिखाई दे रही है। तो जो शेडो होती है याद रखेंगे वो भी आपका पदार्थ मैटर नहीं है। सेम ऐसी साउंड, साउंड क्या होता है, पार्टिकल कंपन करते हैं और वो धीरे धीरे वेव की तरह आप तक पहुँच जाती है। तो वो साउंड भी क्या है, उसका कोई मास नहीं है, वहाँ पर हम उसकी कोई मास, द्रव्यमान या उसके आयतन की बात नहीं करते। सेम ऐसे ही लाइट में भी होता है, है ना। तो ये लाइट कभी आप ये बोलते हैं कि दो किलो की लाइट है, है ना, इस तरह से हम नहीं बोलते, तो इनका मास नहीं है, इसलिए ये क्या है, लाइट और साउंड आपके मैटर पदार्थ के अंदर नहीं आते। अब देखिए जो मैटर होते हैं, पदार्थ होते हैं, वो दो तरह के होंगे, एक प्योर और एक इम्प्योर। प्योर कौन से होंगे, वो शुद्ध पदार्थ वो होंगे जिनमें वन टाइप ऑफ पार्टिकल होंगे, एक ही प्रकार के। जब कणों की मैं बात करूंगी तो वो सब्सटेंस कैसा होगा, वो प्योर होगा। जैसे अगर मैं ऑक्सीजन की बात कर रही हूँ तो ऑक्सीजन के अंदर सारे ऑक्सीजन के ही मॉलिक्यूल हैं। अगर मैं कॉपर की बात कर रही हूँ तो कॉपर के अंदर सारे कॉपर के ही पार्टिकल हैं।
अगर मैं आयरन की बात कर रही हूँ, लोहे की बात कर रही हूँ, तो लोहे के अंदर सारे लोहे के ही पार्टिकल हैं। तो ऐसे सब्सटेंस जो सिर्फ एक ही प्रकार के पार्टिकल से बने होते हैं, कणों से बने होते हैं, वो आपके शुद्ध पदार्थ होते हैं। देखिए अब यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है, पहले हम समझ लेते हैं एलिमेंट और कंपाउंड क्या है। पहले भी मैंने बहुत अच्छे से समझाया है, एक बार और समझ लेते हैं। एलिमेंट तत्व, तत्व वो हैं जिनमें एक ही प्रकार के एटम हैं, परमाणु। अब मैं पार्टिकलों को साइड कर रही हूँ और मैं जो परमाणु पहले पढ़ा, पढ़ाया था वही मैं बता रही हूँ। जब एक ही प्रकार के परमाणु एटम होंगे किसी भी सब्सटेंस में तो वो आपका एलिमेंट होता है। जैसे अगर मैं ऑक्सीजन की ही बात कर लूँ तो ऑक्सीजन में सारे क्या होंगे, ऑक्सीजन के ही एटम होंगे। और यहाँ पर जैसे अगर मैं हाइड्रोजन की बात करूँ तो हाइड्रोजन में हाइड्रोजन के ही सारे एटम होंगे। हीलियम की बात करूँ तो हीलियम में सारे हीलियम के ही आपके एटम होंगे। और हीलियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है, ये दूसरे नंबर पर ही आता है। और इसका एटॉमिक मास कितना होता है, वो आपका चार होता है। ये सब भी आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, पीछे भी मैंने आपको अच्छे से बताए हैं। तो यहाँ पर एलिमेंट तत्व वो है जिसमें एक ही प्रकार के एटम हैं, लेकिन कंपाउंड यौगिक क्या होते हैं जिसमें एक से ज़्यादा प्रकार के एटम होते हैं। जैसे आपके पानी की बात करूं, पानी में हाइड्रोजन का भी एटम है और पानी में ऑक्सीजन का भी परमाणु है। तो ये जो एच टू ओ है, चाहे आपका कार्बन डाइऑक्साइड है सी ओ टू, इसमें कार्बन के भी एटम है और कार्बन का एटॉमिक मास कितना होता है वो आपका बारह होता है और इसकी संख्या कितनी होती है, छः होती है। ऑक्सीजन का एटॉमिक मास कितना होता है वो आपका सोलह होता है। तो ये जो कार्बन है, इसमें ऑक्सीजन है, इसमें कार्बन और ऑक्सीजन के एक से ज़्यादा, मतलब कार्बन के भी एटम है और ऑक्सीजन के भी एटम है। जब इस तरह से कार्बन और ऑक्सीजन के एटम होते हैं तो वो आपके क्या बन जाते हैं, वो आपके कंपाउंड होते हैं, वो आपके यौगिक होते हैं और उन्हें ही हम मॉलिक्यूल्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूल्स होते हैं। जब मैं एलिमेंट की बात करूंगी तो उसमें सिंगल एक एटम की बात होगी, लेकिन जब मैं कंपाउंड की बात कर रही हूँ तो उसमें आपका मॉलिक्यूल आ जाएगा, पूरा आपका एक यौगिक आ जाएगा, जिसमें क्या हुआ, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मिक्सचर से आपको एच टू ओ मिल गया, एक नया यौगिक, एक नया कंपाउंड मिल गया। और हम इस एच टू ओ को क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूल बोलते हैं। अब देखिए यहाँ पर हम पढ़ेंगे तो एलिमेंट और कंपाउंड आपको क्लियर हो गया अच्छे से। जैसा मैं बता रही थी, मैटर प्योर सब्सटेंस जब एक ही प्रकार के पार्टिकल होंगे तो कॉपर, ऑक्सीजन, इनमें एक ही प्रकार के कण होंगे। पानी एच टू ओ भी प्योर सब्सटेंस है। अब आप कहेंगे कि मैम आपने तो बोला था कि एक ही प्रकार के पार्टिकल, तो ये एक ही प्रकार का पार्टिकल है, भले ही चाहे ये मॉलिक्यूल है, मैं एटम की बात नहीं कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने बताया है कि एटम को साइड में करेंगे और हम बात कर रहे हैं सिर्फ पार्टिकल की। तो एच टू ओ एक ही प्रकार का पार्टिकल है। जब मैं पानी में देखूंगी तो पानी में सारे पार्टिकल एच टू ओ के ही होंगे। यहाँ पर हम कंपाउंड की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर हम मॉलिक्यूल की बात नहीं कर रहे हैं जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के एटम से है। हम यहाँ पर इस पूरे पूरे इसको H2O को एक पार्टिकल मान रहे हैं और ये पूरा एक पार्टिकल है और पानी के अंदर सारे H2O के ही पार्टिकल होंगे। That's why जो पानी है H2O है, चाहे आपका कार्बन डाइऑक्साइड है, ये सब भी क्या है, याद रखेंगे, ये सब भी प्योर सब्सटेंस हैं। क्यों? क्योंकि इनके अंदर जो पार्टिकल हैं वो एक ही टाइप के हैं, ठीक है। तो ये बात क्लियर हो गई होगी। अब देखिए जो प्योर सब्सटेंस हैं, जो आपके शुद्ध पदार्थ होते हैं, वो भी दो कैटेगरी में बांटे जाते हैं, एक एलिमेंट होते हैं और एक आपके कंपाउंड होते हैं, ठीक है। एलिमेंट क्या है, जितने भी आपके मेटल होंगे, धातु होंगे, जैसे कॉपर, एल्युमिनियम, है ना, आपका सिल्वर हो गया। सिल्वर का क्या होता है आपका, जो वो होता है आपका, आ, क्या कहते हैं इसका जो, क्या कहते हैं इसको, इसको क्या बोलेंगे, मतलब जो संकेत, इसका संकेत क्या होता है, कॉपर वो सिल्वर का होता है एजी, है ना, और आपका गोल्ड का क्या होता है, एयू होता है। तो ये जो gold, silver, mercury, H G, है ना, मरकरी, ये सब क्या है, ये सब मेटल है, ये सब क्या है, ये सब धातु हैं। तो जितने भी धातु होते हैं वो एक ही प्रकार के एटम के बने हुए होते हैं, इसलिए धातु क्या होते हैं, वो आपके एलिमेंट होंगे। ऐसे ही आपके नॉन मेटल हो जाएँगे, चाहे आपकी क्लोरीन हो गई, चाहे आपका फ्लोरीन हो गया, है ना, चाहे आपका क्या आ जाएगा, आयोडीन आ गया। तो ये सब क्या है, क्लोरीन, फ्लोरीन, आयोडीन, जैसे सल्फर, सल्फर आपका एक नॉन मेटल है, अधातु है, तो ये सब अधातु की कैटेगरी में आएँगे और ये भी एक ही प्रकार के एटम के हैं। तो इसलिए मैंने बताया है जिसमें एक ही प्रकार का एटम होता है वो आपके एलिमेंट होते हैं। सेम ऐसे ही मेटलॉइड, मेटलॉइड वो होते हैं जिनमें मेटल के भी गुण होते हैं और नॉन मेटल, धातु और अधातु दोनों के गुण जब होते हैं तो वो मेटलॉइड कहलाते हैं। जैसे सिलिकॉन, जर्मेनियम, ये क्या होते हैं, ये आपके मेटलॉइड होते हैं। अगर मैं कंपाउंड की बात करूं, यौगिक की बात करूं, तो वहां पर मैंने क्या बताया, वहां पर आता है आपका मॉलिक्यूल। क्या आता है वहां पर, मॉलिक्यूल। और मॉलिक्यूल में हमारे क्या होते हैं, एक से ज़्यादा प्रकार के एटम हो सकते हैं, लेकिन वो एक ही तरह से होंगे। जैसे एच टू ओ मैंने बताया, पानी में सारे H two O, H two O, H two O, तो ये पूरा एच टू ओ क्या है, ये आपका मॉलिक्यूल है, कंपाउंड है। क्यों? क्योंकि इसमें एक से ज़्यादा प्रकार के क्या हैं, आपके एटम हैं। तो जैसे कंपाउंड है, यौगिक है, यहाँ पर इन्होंने लिखा भी है पानी और कार्बन डाइऑक्साइड, ये भी क्या है आपके कंपाउंड है, यौगिक है, लेकिन ये भी आपके प्योर सब्सटेंस के अंदर ही आएँगे। उसके बाद अगर हम बात करें इम्प्योर सब्सटेंसेस की, जिसमें आता है आपका मिक्सचर। ध्यान से समझेंगे मिक्सचर, यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं और बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं। देखिए कंपाउंड की मैं बात करूंगी तो ये हमेशा फिक्स रेशो में होंगे। जैसे पानी है, पानी हम एच टू ओ बोलते हैं, और बाय मास ये जो रेशो दिखाते हैं हम इनका, वो द्रव्यमान के अकॉर्डिंग दिखाते हैं। हाइड्रोजन के दो एटम हैं तो यहाँ पर इसका मास कितना हो जाएगा, दो, क्योंकि एक का एक होता है तो दो का दो। और ऑक्सीजन का मास कितना होता है, सोलह होता है। जब हम इसको क्रॉस कटिंग करेंगे तो ये वन रेशो एट आएगा।
तो ये वन रेशो एट में ही हमेशा होंगे, चाहे पानी आपका क्या कहते हैं, नॉर्मल पानी हो चाहे गंदा पानी हो, तो उसमें जो इनका रेशो है ना वो हमेशा वन रेशो एट ही रहेगा। चाहे कार्बन डाइऑक्साइड ले लो, उसमें भी जो रेशो है ना मिक्स करने का, जो उनका प्रपोर्शन है वो हमेशा सेम ही रहता है कंपाउंड में। लेकिन मिक्सचर जो होता है वो ऐसा नहीं होता। मिक्सचर में जैसे हम चाय है तो चाय बनाते हैं तो हम उसमें चाय पत्ती भी डाल रहे हैं, चीनी भी डाल रहे हैं, हम उसमें डाल तो बहुत सारे सब्सटेंस रहे हैं, लेकिन उनका रेशो जो है वो फिक्स नहीं है। उनका रेशो क्या है, फिक्स नहीं है। जो कंपाउंड होते हैं, जो यौगिक होते हैं, इनको हम नॉर्मल मेथड से अलग नहीं कर सकते। ऐसा थोड़ी है पानी को आप उसमें से हाइड्रोजन अलग निकाल लोगे, ऑक्सीजन अलग निकाल लोगे। इनमें जो कंपाउंड होते हैं ना, इनमें जो पार्टिकल्स होते हैं ना, वो बहुत छोटे-छोटे होते हैं, इसलिए इनको जो पृथक्करण है ना, सेपरेशन की जो विधि होती है, उनके माध्यम से कंपाउंड को अलग नहीं किया जा सकता। लेकिन मिक्सचर को हम अलग कर सकते हैं, है ना। जैसे चाय, चाय की पत्ती पानी में डाली तो आप छाने वाली छन्नी उसमें लगाएँगे तो चाय की पत्ती ऊपर ही रह जाएगी और चाय अंदर चली जाएगी। तो उनको हम सेपरेट कर सकते हैं क्योंकि जो उनमें पार्टिकल्स होते हैं ना वो काफ़ी बड़े-बड़े होते हैं मिक्सचर में। और मिक्सचर में एक बात याद रखनी होगी आपको हमेशा, कंसिस्ट ऑफ टू और more type of particle in variable composition. तो कंपाउंड और मिक्सचर में, यौगिक और मिश्रण में कंफ्यूज मत होना। यहाँ पर पानी और जल, इसमें भी एक या एक ही प्रकार के पार्टिकल थे, सॉरी प्योर में तो आपके एक ही प्रकार के पार्टिकल हैं, लेकिन जो इम्प्योर है उसमें आपके दो या मोर टाइप के पार्टिकल होते हैं, वो भी वेरिएबल कंपोजिशन में। कोई फिक्स्ड कंपोजिशन नहीं होता। मतलब जैसे पानी था तो पानी तो एक रेशो एट में ही था, लेकिन ऐसा थोड़ी है जब चाय बना रहे हैं तो आपको पत्ती जो है वो बस वो उसके चार दाने ही डालने होंगे या चीनी उसके चार दाने ही डालने होंगे। समझने के लिए बोल रही हूँ मैं सिर्फ, ठीक है। तो वो आपके वेरिएबल कंपोजिशन में होते हैं और इनको हम बड़ी आसानी से सेपरेट कर सकते हैं। कौन से मेथड से? फिजिकल मेथड से, जैसे छानना हो गया है ना, और भी बहुत सारे मेथड होते हैं। तो मिक्सचर को हम उनसे फिल्ट्रेशन पेपर से हम क्या कर सकते हैं, उनमें उनको अलग कर सकते हैं, उनको सेपरेट किया जा सकता है जो आपके इम्प्योर सब्सटेंस होते हैं। जैसे जो पानी है, पानी के ऊपर तेल डाल दिया है ना, तो वो आपका क्या है, वो आपका मिक्सचर है, क्योंकि उसमें टू या मोर टाइप के पार्टिकल हैं, तो वो आपका इम्प्योर है, है ना। अब उसको अलग करना है तो एक मेथड होता है सेपरेशन थ्रू फनल। तो उसमें हम क्या आते हैं, फनल को लगाते हैं, इनका बॉइलिंग पॉइंट अलग-अलग होता है, जिसकी वजह से क्या हो जाता है, बॉइलिंग पॉइंट की बात नहीं होगी यहाँ पर, सिर्फ क्या होता है एक वो लगा दी जाती है, इस तरह से कुछ क्या कहते हैं स्टैंड लगा दिया जाता है, उसमें क्या होता है पानी नीचे रह जाता है और जो ऑयल है वो ऊपर ही रहता है। क्यों? क्योंकि ऑयल जो है उसकी डेंसिटी जो होती है पानी की डेंसिटी से कम होती है, जिसकी वजह से वो ऊपर ही तैरता रहता है। ये बहुत डिटेल की बात मैंने बता दी, लेकिन आप अभी अपने टॉपिक पे आ जाते हैं। इम्प्योर सब्सटेंस वो हैं जो दो या दो से ज़्यादा के पार्टिकल जहाँ पर होंगे वेरिएबल कंपोजिशन में, और उनको हम फिजिकल मेथड जैसे छानना हो गया या बहुत ही तरह के जो मेथड होते हैं उनसे हम उनको अलग कर तक, कर सकते हैं। अब देखिए इम्प्योर सब्सटेंस में आपका क्या आ जाएगा, टी, टी बिल्कुल है ना, चाय, इसको बहुत अच्छा मेथड है इसको समझने का। चाय, चाय में अलग-अलग प्रकार के पार्टिकल हैं।
हवा, हवा में भी अलग अलग प्रकार के पार्टिकल होते हैं, जैसे आपने देखा होगा hydrogen, oxygen, argon, carbon dioxide, है ना, तो अलग अलग प्रकार के वहाँ पर पार्टिकल हैं। मिट्टी में भी अलग अलग प्रकार के ही कण होते हैं, चाहे आप नमक ले लीजिए, नमक में भी अलग अलग प्रकार के कण होते हैं, तो नमक भी आपका आ, क्या होता है, मिक्सचर ही होता है। मिल्क ले लीजिए, मिल्क में क्या है आपके प्रोटीन भी है, है ना, फैट भी है, तो मिल्क भी क्या है, उसमें भी अलग अलग तरह के पार्टिकल हैं। तो ये सारे आपके इम्प्योर सब्सटेंस होते हैं और इम्प्योर सब्सटेंस आपके मिक्सचर के अंदर आते हैं, और जो प्योर सब्सटेंस होते हैं उनमें आपके एलिमेंट और कंपाउंड आते हैं, तत्व और यौगिक आते हैं। और एलिमेंट में भी मैंने बताया नॉन मेटल, मेटल, मेटलॉइड, और कंपाउंड में मैंने बताया पानी, कार्बन डाइऑक्साइड, ये सब, ये सब प्योर हैं और ये सारे जितने भी हैं ये आपके इम्प्योर हैं जिनको हम मिक्सचर बोलते हैं। अब देखिए जो इम्प्योर सब्सटेंसेस हैं, ये सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। ये भी दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं आपके होमोजीनियस जिसे हम समांगी बोलते हैं, एक होते हैं आपके हेट्रोजीनियस जिसे हम विषमांगी बोलते हैं। तो बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको समझा दूँगी। देखिए मिक्सचर तो समझ में आ गया है ना, जिसमें दो से या दो से ज़्यादा प्रकार के पार्टिकल होंगे और जिनको हम फिजिकल मेथड से सेपरेट कर सकते हैं। लेकिन इसमें भी क्या होते हैं आपके होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस, समांगी और विषमांगी। देखिए होमोजीनियस वो होते हैं जिनमें सेम फेस होता है। जैसे सेम फेस मतलब कहने का है यहाँ पर, जैसे सॉल्ट सॉल्यूशन, शुगर सॉल्यूशन, मैं इनसे ही समझाती हूँ। पानी लिया, पानी में चीनी डाली, वो चीनी उसमें हमने उसको स्टिर करा अच्छे से, वो चीनी जो है उसमें पूरी तरह से घुल गई। तो इसमें क्या ऐसा जब घुलने के बाद क्या आपको चीनी जो है और पानी जो है वो अलग-अलग दिखाई देते हैं? नहीं, उनमें हमें उनका एक ही फेस दिखाई देता है, सेम ही फेस दिखाई देगा, वो हमें पानी ही लगेंगे। दूर से रखा होगा, चाहे उसमें आपने चीनी मिला दिया, चाहे उसमें नमक मिला दिया, लेकिन वो आपको देखने में, और एक गिलास नॉर्मल पानी रखा है तो वो तीनों एक से ही लगेंगे लगेंगे तो वो सेम फेस है। होमोजीनियस में क्या होता है, जब सब्सटेंस को हम उसके अंदर डालते हैं दूसरे सब्सटेंस को, तो वो उसमें बड़ी आसानी से उसके अंदर उसमें जो पार्टिकल होंगे ना वो बहुत छोटे-छोटे होंगे, महीन होंगे, और वो एक दूसरे के साथ बड़ी आसानी से एडजस्ट हो जाते हैं और वो एक ही फेस में हमको दिखाई देते हैं। इसमें एग्जांपल होगा आपका सॉल्ट का सॉल्यूशन, शुगर का सॉल्यूशन। ये सॉल्यूशन ऐसे हैं कि इनमें अगर चीनी नमक डाल देते हैं पानी में तो इनका फेस बदलता नहीं है, ये हमें तब भी ऐसे ही दिखाई देते हैं। तो ये आपके होमोजीनियस होंगे। और होमोजीनियस आप कैसे पहचानेंगे, इनमें जो पार्टिकल होते हैं ना वो बहुत छोटे-छोटे होते हैं, ये बात आपको याद रखनी होगी। और आप होमोजीनियस समांगी कैसे पहचानेंगे, इनको बड़ी आसानी से आप अलग नहीं कर सकते फिजिकल मेथड से, हो सकते हैं लेकिन उस लेवल तक नहीं आसानी से। जैसे सॉल्ट का सॉल्यूशन है, आप उसको इवेपोरेशन से अलग कर सकते हैं, लेकिन नॉर्मली अगर आप फिल्टर पेपर लगाएँगे तो उसको अलग नहीं कर सकते आप होमोजीनियस में। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो कण हैं, जो पार्टिकल होते हैं इनके होमोजीनियस मिक्सचर में, वो पार्टिकल बहुत फाइन होते हैं, बहुत छोटे-छोटे होते हैं, ठीक है। और यही जो होमोजीनियस होते हैं ये आपके ट्रू सॉल्यूशन होते हैं, ट्रू सॉल्यूशन इसलिए होते हैं ये क्योंकि ये पूरी तरह से जिस सब्सटेंस में इनको डाला जाता है उसमें पूरी तरह से घुल मिल जाते हैं और उसी के फेस में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो होमोजीनियस को आप इन बेसिस पर पहचानेंगे जब भी आपके ऑप्शन में पूछे कि कौन सा होमोजीनियस है और कौन सा हेट्रोजीनियस है। पहला दिमाग में आपका आएगा सेम फेस, उनका सेम फेस होना चाहिए जब वो मिल जाते हैं। उनमें पार्टिकल बहुत छोटे होंगे, उनको बड़ी आसानी से अलग नॉर्मली सिंपल मेथड से अलग नहीं किया जा सकता। तो इन बेसिस पर आप पहचान लेंगे कि कौन सा सब्सटेंस होमोजीनियस है और कौन सा हेट्रोजीनियस है। अब अगर मैं हेट्रोजीनियस की बात करूँ, विषमांगी की बात करूँ, इनमें डिफरेंट फेस होता है। जैसे सैंड इन वाटर, पानी के अंदर आपने रेत डाल दिया तो वो रेत आपको अलग से दिखाई देगा, तो वो डिफरेंट फेस है। जैसे आपने ऑयल डाल दिया पानी में तो ऑयल आपको पानी में अलग दिखाई देगा, तो वहाँ पर आपको दो फेस, दो फेस दिखाई देंगे। और जब आपको डिफरेंट फेस दिखाई देते हैं तो वो आपका हेट्रोजीनियस होता है। देखिए मैं चाहती तो इनकी डेफिनेशन बता देती, उसकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि पेपर क्या है आपका ऑब्जेक्टिव है, तो आपको होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस समझ में आना चाहिए। और मुझे लगता है अभी आपको क्लियर भी हो गया होगा। तो जैसे सैंड डाला हमने, ऑयल डाल दिया पानी में, उनमें जो पार्टिकल होते हैं वो इतने फाइन नहीं होते, बहुत ही बारीक नहीं होते, क्योंकि वो उसमें पूरी तरह घुल नहीं पाते और इस वजह से उनका अलग-अलग फेस जो है वो आपको आसानी से दिखाई दे, दे जाता है। जैसे आपने रेत में कुछ भी डाल दिया, आयरन के टुकड़े डाल दिए, तो वो आपको अलग से दिखाई देंगे, ठीक है। अब आप कहेंगे कि जो मिल्क होता है, मिल्क क्या है बताइए, तो मिल्क भी आपको याद रखना होगा, वो भी आपका हेट्रोजीनियस ही होता है। कैसे कहेंगे आप कि मैम मिल्क तो हमको एक ही फेस सा लगता है, नहीं, मिल्क को जब आप थोड़ा सा भी गर्म करते हैं और उसको रख देते हैं तो मिल्क के ऊपर एक मिलाई होती है ना, जो आपका फैट होता है, वो उसके ऊपर अलग से दिखाई देता है। तो मिल्क जो है उसमें भी हमें दो फेस देखने को मिलते हैं। तो मिल्क आपका होमोजीनियस नहीं होता, ये गलती नहीं करेंगे, मिल्क आपका हेट्रोजीनियस ही होगा। वुड हो गई है ना, लकड़ी है, लकड़ी आपका हेट्रोजीनियस है, उसमें आपने कुछ भी डालेंगे तो वो अलग से दिखाई देगा उसमें। तो हेट्रोजीनियस में आपको अलग-अलग फेसेस दिखाई देने को मिल जाते हैं आराम से, और होमोजीनियस में ऐसा नहीं होता। और होमोजीनियस के जो सॉल्यूशन होते हैं वो ट्रू सॉल्यूशन होते हैं, क्यों? क्योंकि वो उसी में बड़ी आसानी से घुल जाते हैं। अब यहाँ पर हम समझेंगे सॉल्यूशन क्या होता है, सॉल्वेंट क्या होता है और सॉल्यूट क्या होता है। देखिए एक सॉल्यूशन है मेरे पास, ठीक है, विलयन जिसको हम बोलते हैं, उस सॉल्यूशन में दो चीज़ होंगी, एक सॉल्यूट होगा, एक सॉल्वेंट, सॉल्वेंट होगा। सॉल्यूट को हिंदी में बोलते हैं विलय और सॉल्वेंट को हिंदी में बोलते हैं विलायक। देखिए थोड़ा सा हिंदी में कोई दिक्कत नहीं है, मैंने लिख दिए हैं आराम से, समझाने का काम यहाँ पर ज़्यादा है तो इसमें इंग्लिश हिंदी का कोई बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करेगा, आपको इंग्लिश में भी अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। सॉल्यूशन को हम विलयन बोलते हैं, सॉल्वेंट को हम विलायक बोलते हैं और सॉल्यूट को हम विलय बोलते हैं। अब देखिए सॉल्वेंट जैसे पानी है, पानी है, ये ज़्यादा अमाउंट में है, इसमें मैंने सपोज सैंड डाली, क्या डाली, सैंड डाली, मिट्टी डाली या रेत डाला, तो रेत क्या है, मैंने कम अमाउंट में डाला, तो जो चीज़ ज़्यादा अमाउंट में है वो आपका है सॉल्वेंट, वो क्या है, वो है आपका सॉल्वेंट विलायक। और जो चीज़ मैंने उसमें डाली, जो ऑब्जेक्ट मैंने इस पानी के अंदर डाला, चाहे आपका सैंड है, चाहे मैंने ऑयल है, या कोई भी सब्सटेंस इस पानी के अंदर में डाला, तो वो क्या है, वो आपका सॉल्यूट है, वो आपका विलय है। तो याद रखेंगे, और ये सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों मिलकर क्या बना देते हैं, वो आपका एक सॉल्यूशन बना देते हैं। When one substance dissolve into another, a solution is formed. एक विलयन बनकर तैयार जब होता है जब उसमें अलग-अलग सब्सटेंस डिसॉल्व होते हैं। एक सब्सटेंस सीधी सी बात है ज़्यादा मात्रा में होगा, एक सब्सटेंस आपका कम मात्रा में होगा। सॉल्यूशन, सॉल्यूशन जो होता है वो आपका होमोजीनियस मिक्सचर होता है, याद रखेंगे पहली बात तो। Consist of a solute and a solvent, इसमें एक सॉल्यूट होगा और एक आपका सॉल्वेंट होगा। सॉल्वेंट ज़्यादा वाला और सॉल्यूट कम वाला। सॉल्यूट जो होता है is the substance that is being dissolve, जो लेस अमाउंट में होगा, जो डिसॉल्व होनी है, ठीक है। वाइल द सॉल्वेंट जो विलायक होता है वो डिसॉल्विंग मोर अमाउंट का मीडियम होता है। तो पानी जो है वो हमारा सॉल्वेंट होगा, और पानी में अगर मैं नमक डाल रही हूँ, चीनी डाल रही हूँ, तो वो क्या है, वो आपका सॉल्यूट है। तो समझ में आया सॉल्यूट क्या है, सॉल्वेंट क्या है, और पूरा एक सॉल्यूशन वहाँ पर आपको देखने को मिलता है, ठीक है। होमोजीनियस हेट्रोजीनियस मैंने बहुत अच्छे से समझा दिए हैं। अब हम देखते हैं कुछ क्वेश्चन जो एग्जाम में आते हैं और जिनको ही आपको बेसिकली इसमें याद रखना है। ये पूछ रहा है पहले में which of the following are pure substance. अब आपको बताने हैं इनमें से कौन से प्योर सब्सटेंस हैं, ठीक है। जो समझाया उसके बेसिस पर आप बता सकते हैं। देखिए आइस है, आइस नॉर्मली है क्या, पानी है, और पानी क्या है, एच टू ओ। तो सारे कण जो हैं, सारे पार्टिकल जो हैं वहाँ पर एच टू ओ के ही होंगे। तो सीधी सी बात है आइस भी आपका क्या हो गया, प्योर सब्सटेंस हो गया। मिल्क, मिल्क तो आपका मिक्सचर में जाता है, तो ये प्योर सब्सटेंस नहीं है क्योंकि इसमें बहुत सारे टाइप के पार्टिकल होते हैं, फैट के पार्टिकल, प्रोटीन के पार्टिकल, है ना, जो भी इसमें होते हैं मिल्क में अलग-अलग टाइप के पार्टिकल होते हैं, और मिल्क आपका हेट्रोजीनियस है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अच्छा एयर क्या होगा, एयर आपका होमोजीनियस है या हेट्रोजीनियस है? देखिए जो एयर होगा वो आपका होमोजीनियस होगा, क्योंकि एयर में आपको हमेशा एक ही फेस दिखाई देता है। एयर में कभी आपको नाइट्रोजन ऑक्सीजन अलग-अलग दिखाई थोड़ी देती हैं, तो ऑक्सीजन नाइट्रोजन का एक ही फेस दिखाई देता है, वो आपको एयर ही दिखाई देती है, तो एयर भी आपका होमोजीनियस ही मिक्सचर है। फिलहाल इस क्वेश्चन की बात करते हैं। आयरन, आयरन में सारे आयरन के पार्टिकल होंगे, तो आयरन भी क्या है, प्योर सब्सटेंस है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड जी सारे पार्टिकल एच सी एल के ही होंगे, तो सीधी सी बात है हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी क्या है, वो भी आपका प्योर फॉर्म में है। कैल्शियम ऑक्साइड, मैंने बताया था जितने भी मेटल हैं, नॉन मेटल हैं, वो सब किस में आते हैं, वो प्योर में आते हैं। ऐसे भी आप याद रख सकते हैं जितने भी धातु अधातु हैं, है ना, जितने भी आपके कंपाउंड हैं, है ना, और जितने भी आपके तत्व हैं, वो सब किस में हैं, वो सब आपके प्योर सब्सटेंस में ही हैं। मरकरी, मरकरी आपका धातु था यहाँ पर, है ना, आयरन आपका धातु था, तो ये सारे क्या हैं, ये सब प्योर, प्योर फॉर्म में ही होते हैं, इनमें एक ही प्रकार के पार्टिकल्स होते हैं, तो ये सारे के सारे प्योर सब्सटेंस हैं। बाकी देखिए यहाँ पर और लिखा है ब्रिक, वुड, एयर, इनको बाहर कर दिया, इनको बाहर कर दिया, ये प्योर सब्सटेंस नहीं है। ब्रिक, ब्रिक जो होती है आपकी ईंट, है ना, उसमें भी अलग अलग टाइप के पार्टिकल होते हैं। लकड़ी, लकड़ी भी आपकी प्योर सब्सटेंस नहीं है। एयर, एयर भी आपकी प्योर सब्सटेंस नहीं है, क्योंकि इनमें एक से ज़्यादा टाइप के पार्टिकल होते हैं। और प्योर सब्सटेंस में मैंने पहले ही बता दिया, जितने भी धातु अधातु, जितने भी कंपाउंड हैं, जितने भी एलिमेंट हैं, तत्व हैं, वो सब प्योर में आते हैं। बाकी मिक्सचर में चले जाते हैं या इम्प्योर में चले जाते हैं, तो वुड, एयर और ब्रिक जो है वो यहाँ से बाहर हो गए। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें जैसे है क्लासीफाई होमोजीनियस एंड हेट्रोजीनियस। यहाँ पर हमें क्लासीफाई करने हैं कि कौन से समांगी हैं, कौन से विषमांगी हैं। Soda water, wood, soil, vinegar, filter tea, milk, alloy. बताइए अब कौन से होमोजीनियस हैं और कौन से हेट्रोजीनियस हैं। देखिए सोडा वाटर, सोडा वाटर क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड वाला पानी, और उसमें सारे कार्बन डाइऑक्साइड के ही कण आपको देखने को मिलेंगे एक ही प्रकार के। तो सोडा वाटर भी क्या है आपका होमोजीनियस ही होगा, ठीक है। सिंपल कार्बन डाइऑक्साइड वाला पानी, तो उसमें एक ही प्रकार के कण हैं, तो सोडा वाटर आपका होमोजीनियस है। लकड़ी आपका हेट्रोजीनियस है। लकड़ी में अलग अलग टाइप के पार्टिकल होते हैं और लकड़ी ऐसा नहीं है कि किसी में डाली जाए तो उसमें बड़ी आसानी से उसके साथ डिजॉल्व हो जाती है या एक ही फेस दिखाएगी, उसमें आपको डिफरेंट फेस दिखेंगे हमेशा। तो वुड, लकड़ी आपका हेट्रोजीनियस है। हवा की बात करी जाए, मैंने पहले ही बता दिया जो एयर है, एयर में हमेशा आपको एक ही फेस दिखाई हो दिखाई देगा, चाहे उसमें कितनी ही गैसेस क्यों ना हो, ठीक है। तो एयर जो है वो आपका क्या है, वो होमोजीनियस है और वो आपका इम्प्योर सब्सटेंस है, क्योंकि उसमें एक से ज़्यादा प्रकार के पार्टिकल हैं, लेकिन है कैसा, होमोजीनियस। सॉइल, मिट्टी, मिट्टी हेट्रोजीनियस है, उसमें अलग अलग टाइप के पार्टिकल्स आपको देखने को मिलेंगे, तभी मिट्टी में आसानी से कोई चीज़ जो है उसके पार्टिकल भी काफ़ी मोटे मोटे होंगे। हेट्रोजीनियस और होमोजीनियस पहचानने के मैंने बहुत सारे मेथड आपको बता दिए हैं। होमोजीनियस में पार्टिकल फाइन होते हैं, इसमें पार्टिकल थोड़े मोटे होते हैं, ये डिजॉल्व हो जाते हैं जब किसी में डाले जाएंगे, तभी तो इनके अंदर क्या आते हैं, आपके सॉल्यूशन आते हैं। क्या आते हैं, सॉल्यूशन, जिसमें सॉल्वेंट होगा, एक सॉल्यूट होगा, वो दोनों अच्छे से मिल जाएंगे तो आपका एक सॉल्यूशन बन जाएगा। जैसे आपका चीनी के पानी का सॉल्यूशन बन जाता है। तो होमोजीनियस क्या होते हैं, सॉल्यूशन होते हैं, लेकिन हेट्रोजीनियस नहीं होते, क्योंकि यहाँ पर मिक्सचर जो है वो डिजॉल्व नहीं होते एक दूसरे के अंदर, वो अलग से उनके अलग अलग फेज जो हैं वो आपको दिखाई देते हैं। तो सॉइल भी यहाँ से बाहर हो गया। विनेगर, विनेगर तो आपका होमोजीनियस है, है ना। फिल्टर्ड टी, फिल्टर टी की बात कर रहे हैं, फिल्टर टी आपकी क्या होती है, होमोजीनियस ही होती है, ये भी आपको याद रखना है। मिल्क, मिल्क आपका हेट्रोजीनियस है। जो एलॉय होते हैं, जैसे जो मेटलॉइड, नहीं नहीं मेटलॉइड नहीं कहेंगे, हाँ, जिनमें जो एलॉय होते हैं उनमें एक से ज़्यादा प्रकार के जो एलिमेंट होते हैं, जैसे मैं क्या बताऊँ आपको, सीधे एग्जांपल बताती हूँ, जैसे ब्रास है ना, ब्रास जो होता है हमारा, ब्रास मिक्सचर होता है किसके, दो एलिमेंट का, है ना। यहाँ पर एक से ज़्यादा एलिमेंट जब एक साथ आते हैं और वो मिक्स होते हैं तो वो आपके एलॉय होते हैं, और एलॉय भी क्या होते हैं, आपके होमोजीनियस ही होते हैं।
इसमें जैसे ब्रास है आपका किससे मिलके बना होता है? कॉपर और जिंक से, सी you copper और जेड एन जिंक। कॉपर को हिंदी में हम बोलते हैं तांबा और जिंक को हम हिंदी में बोलते हैं जस्ता। तो तांबा और जस्ते से मिलकर बना हुआ होता है आपका ब्रास, ठीक है। और ब्रास भी क्या है आपका? होमोजीनियस है, जिसमें कॉपर ऑलमोस्ट माना जाता है सत्तर परसेंट और जिंक होता है आपका तीस परसेंट। फिक्स नहीं है, फिक्स नहीं है, अप्रॉक्स इतना माना जाता है, कम ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि फिक्स रेशो की बात तो हम कंपाउंड में करते हैं, इम्प्योर सब्सटेंस में फिक्स की बात नहीं होती। तो कॉपर और जिंक जब अलग-अलग प्रकार के एलिमेंट एक साथ मिल गए और इन्होंने क्या बना दिया? ब्रास बना दिया। तो ब्रास जो है वो आपका क्या है? वो आपका एक एलॉय है। और एलॉय जो ब्रास है, जैसे स्टील है, स्टील भी क्या है? एलॉय है, उसमें क्रोमियम है, निकल है और उसमें कार्बन है। तो जो स्टील है उसमें क्या आपको अलग-अलग फेस दिखाई देते हैं? नहीं, स्टील एक पूरा आपको एक ही फेस दिखाई देगा, आप उसके अंदर नहीं पहचान पाएंगे कहाँ आयरन है कहाँ वो है। सेम ऐसी ब्रास, ब्रास आपको एक, एक ही फेस में दिखाई देगा। इसी वजह से ब्रास, स्टील, ये जो एलॉय होते हैं ये भी आपके होमोजीनियस ही होते हैं, क्योंकि इनमें एक ही फेस दिखाई देता है। तो हमने पहचान लिए कौन-कौन से हेट्रोजीनियस थे, वुड, सॉइल और मिल्क, ये तीनों आपके हेट्रोजीनियस थे। फिर आगे क्वेश्चन क्या है, classify element, compound and mixture. अब यहाँ पे हमें क्लासीफाई करना है कि कौन से एलिमेंट हैं, कौन से कंपाउंड हैं और कौन से मिक्सचर हैं। एलिमेंट तत्व, जब एक ही प्रकार के पार्टिकल या सॉरी एक ही प्रकार के पार्टिकल नहीं बोलेंगे, जब एक ही प्रकार के एटम की बात होगी, जैसे एन ए, एन ए क्या होता है? सोडियम। सिल्वर, सिल्वर क्या होता है आपका? ए जी, है ना। तो और फिर टिन हो गया, फिर सिलिकॉन हो गया, इनमें सब में क्या है, एक ही प्रकार के एटम हैं, तो ये आपके एलिमेंट हो गए हैं। कंपाउंड की बात करी जाए, जब एक से ज़्यादा एलिमेंट आ जाते हैं, जैसे पानी हो गया है ना, मीथेन हो गया। मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है आपका? मीथेन का फॉर्मूला होता है सी एच फोर। ये आपकी मीथेन है, इसमें कार्बन भी है और आपका हाइड्रोजन भी है। कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, कैल्शियम कार्बोनेट हो गया, सी ए कैल्शियम कार्बोनेट होता है C O three, calcium carbonate C A C O three. तो यहाँ पर क्या है, एक से ज़्यादा प्रकार के एटम हैं और ये कंपाउंड होते हैं, ये आपके यौगिक होते हैं और इनमें हम मॉलिक्यूल की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? मॉलिक्यूल की बात करते हैं, जबकि एलिमेंट में हम एटम की बात करते हैं, क्योंकि उसमें एक ही प्रकार के हैं तो वो एटम ही है, और जब एक से ज़्यादा एटम एक साथ आ जाते हैं तो वो मॉलिक्यूल कहलाते हैं, ठीक है। और यही मॉलिक्यूल क्या है, आपके कंपाउंड होते हैं। कैल्शियम कार्बोनेट, मीथेन, मीथेन आपका बता दिया है ना, कार्बन डाइऑक्साइड, सोप, सोप हो गए है ना, सोप जो होते हैं वो बेस होते हैं, तो वो भी क्या है, वो भी आपके कंपाउंड हैं। तो एलिमेंट और कंपाउंड आपके प्योर होते हैं, है ना, ये हमने पढ़ लिया। तो यहाँ से हमें पहचानना था कौन सा एलिमेंट है, तो हमने पहचान लिए होंगे, ये सारे दे रखे हैं, मैंने डायरेक्ट आंसर बता दिया। तो ये जो सोडियम है, है ना, यहाँ पर सिल्वर लिखा है, ये जो एक ही प्रकार के एटम के होंगे ये पहचानना होगा। जैसे यहाँ पर अगर आयरन भी लिखा होता तो उनमें एक ही प्रकार के एटम है, लेकिन जब भी बड़ा सा नाम आ जाए जैसे कैल्शियम कार्बोनेट है ना, क्योंकि सी ओ सी ओ थ्री तो है ना, इसमें अलग अलग ऑक्सीजन भी है, है ना, तो इस तरह से कैल्शियम भी है, कार्बन भी है, तो ये सब क्या है, इसमें तीन प्रकार के ए, ए, क्या आ गए आपके एटम आ गए। तो जब ज़्यादा एटम आ जाते हैं एक साथ तो वो आपके कंपाउंड होते हैं, यौगिक होते हैं। तो कैल्शियम कार्बोनेट यौगिक था, है ना, सोप आपका यौगिक है, मीथेन सी एच फोर, इसमें कार्बन भी है, हाइड्रोजन भी है, तो ये मीथेन है जो आपकी क्या है, यौगिक है। कार्बन डाइऑक्साइड आपकी यौगिक है। उसके बाद मिक्सचर, मिक्सचर जो है वो आपके इम्प्योर सब्सटेंस होते हैं, जैसे कि शुगर का सॉल्यूशन, सॉइल, कोल, है ना, कोल भी क्या है वो आपका मिक्सचर है। एयर, ब्लड, ब्लड भी याद रखेंगे वो भी आपका मिक्सचर है। एलिमेंट कंपाउंड के अंदर आपके नॉर्मली मेटल और नॉन मेटल से जो बनते हैं वो सब आते हैं, बाकी सारे आपके मिक्सचर के अंदर चले जाएँगे, चाहे आपका शुगर का सॉल्यूशन हो, चाहे आपका सॉइल हो, चाहे कोल हो, एयर हो, चाहे ब्लड हो, ये सब क्या है, ये सब मिक्सचर हैं। तो ये सारा पूरा टॉपिक था। यहाँ से आपके बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं और बच्चे कंफ्यूज रहते हैं पहचानने में होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस। और मुझे लगता है अब आप 90% तक बिल्कुल या 99% तक मैंने कोशिश किया पहचान लेंगे कौन सा होमोजीनियस है, कौन सा हेट्रोजीनियस है। फिर मैंने समझाया, एग्जाम में पूछ लेता है सॉल्यूट क्या है, सॉल्वेंट क्या है, सॉल्यूशन क्या होता है, ये अच्छे से समझा दिया। प्योर सब्सटेंस क्या है, इम्प्योर क्या है, मैटर क्या है, पदार्थ क्या है। अभी आपको इस लेवल पर इतना ही याद रखना है। तो इतना सब आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब हम समझेंगे क्या तत्वों के प्रतीक, सिंबल ऑफ एलिमेंट, और इसके बाद हम इसी में कंटिन्यू देखेंगे केमिकल फार्मूला ऑफ कंपाउंड, जो यौगिक के रासायनिक सूत्र होते हैं। ये शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर ये लिखा हुआ भले ही इंग्लिश में है, लेकिन ये जो चैप्टर है इसमें कुछ भी आपको ऐसा नहीं है जो थ्योरी लेवल पर याद करना है, चीज़ें सिर्फ समझनी है और वो इंग्लिश और हिंदी में दोनों में ही सेम है। देखिए यहाँ पर बात होगी सबसे पहले तत्वों, एलिमेंट को हम हिंदी में क्या बोलते हैं, तत्व, बाकी मैं हिंदी में बताती रहूँगी जैसे भी होगा, ठीक है। तो जो तत्व हैं उनका जो सिंबल है ये हमारा सिलेबस है, तो इसी को हम सबसे पहले देखेंगे। स्टार्टिंग में क्या होता था, जो नेम ऑफ एलिमेंट है, एलिमेंट क्या है, तत्व क्या है, ये मैंने पहले अच्छे से समझा रखा है आपको। जो तत्वों के नेम होते थे वो पहले कैसे रखे जाते थे, पहले कुछ इस तरह से रखे जाते थे कि जहाँ वो फाउंड हुए हैं, जहाँ वो जिस जगह पर वो तत्व मिला है, एलिमेंट मिला है, उनके अकॉर्डिंग उनके नाम रख दिए जाते थे। कुछ एलिमेंट्स तत्वों के नाम उनके कलर, उनके रंगों के बेसिस पर रख दिए जाते थे। बाकी जैसे यहाँ पर बताया जो कॉपर है उसका नाम पहले क्या था, साइप्रस, उसके कलर के बेसिस पर रखा गया। ऐसे ही जो गोल्ड है, गोल्ड का नाम जो है वो इंग्लिश वर्ड के मीनिंग के अकॉर्डिंग येलो जो है उसका नाम रखा गया था। तो ये कोई एक सिस्टमेटिक वे नहीं था जो हमारे एलिमेंट हैं, तत्व हैं, उनका नाम रखने का। तो उसके बाद आई यू पी ए सी ने इनको एक प्रॉपर नेम दिए और इनको प्रॉपर स्टैंडर्ड सिंबल दिए जिनको आज हम फॉलो करते हैं। तो ये फुल फॉर्म पता होनी चाहिए कि जो स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ सिंबल है वो किसने दी है, आई यू पी ए सी ने। और ये क्या है, international union of pure and applied chemistry. इस संस्था के अकॉर्डिंग ही अब जो है हमारे सिंबल्स हैं उनके नेम्स जो एलिमेंट हैं उनके सिंबल्स जो हैं ड्राइव हुए हैं और उनके नेम भी प्रॉपर सही से बताए गए हैं। किसके according? I U P A C. इसकी फुल फॉर्म आपको याद होनी चाहिए, international union of pure and applied chemistry. ठीक है, अब इन्होंने क्या कहा अपने अकॉर्डिंग वो हम देखते हैं। इन्होंने बोला, बोला कि अगर कोई भी एलिमेंट है, कोई भी तत्व है, तो उसका जो सिंबल होगा, उसका जो संकेत होगा वो क्या होगा, या तो फर्स्ट वन लेटर होगा या फिर उसके शुरू के दो लेटर जो होंगे वही उसका एलिमेंट का नेम होगा। जैसे यहाँ पर हाइड्रोजन है, है ना, हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन का फर्स्ट लेटर क्या है, एच, तो इसका सिंबल इन्होंने कहा इसका फर्स्ट लेटर ही होगा एच। या फिर हम इसके दो लेटर ले सकते हैं, जैसे एल्यूमिनियम है ना, एल्यूमिनियम होता है तो एल्यूमिनियम में हम शुरू के फर्स्ट के दो लेटर लेते हैं। पहला लेटर हमेशा कैपिटल होगा, बड़े शब्दों में होगा, और जो दूसरा लेटर है वो हमेशा छोटे में ही होता है जब हम सिंबल को लिखते होते हैं। तो एल्यूमिनियम का सिंबल क्या होता है, ए एल। तो इन्होंने यही बोला, या तो सिंबल क्या होगा, खाली फर्स्ट लेटर होगा, या फिर वो दो लेटर का भी आपका सिंबल हो सकता है जिस भी एलिमेंट की बात हो रही है। The first letter of symbol is always written as capital letter, उसको हम हमेशा बड़े अक्षरों में ही लिखेंगे, अपर केस में ही लिखेंगे, जैसे हाइड्रोजन का एच, एल्युमिनियम में ए, है ना, ऐसा नहीं कोबाल्ट में सी। तो हम जो फर्स्ट लेटर है वो हमेशा हमारा कैपिटल ही होता है, and the second letter as the smallest letter, वो हमारा हमेशा छोटा होगा, लोअर केस में होगा। जैसे एल्युमिनियम यहाँ पर साफ-साफ दिख रहा है तो उसमें बड़ा पहला लेटर तो बड़ा है और दूसरा लेटर छोटा है। सेम ऐसे यहाँ पर कोबाल्ट लिखा है, कोबाल्ट में पहला लेटर तो बड़ा है और दूसरा लेटर जो है वो आपका छोटा है। और उन्होंने बोला कि अगर आप इस तरह से नाम लिखते हैं, पहला और दूसरा लेटर दोनों को बड़ा कर देते हैं तो ये गलत होगा। सेम ऐसे ही अगर आप कोबाल्ट का नाम लिख रहे हैं और सी ओ दोनों बड़ा कर देते हैं तो वो भी गलत होगा। तो समझ में आया क्या बोला कि इन्होंने बोला कि पहला लेटर तो है वो बड़ा होगा या तो फिर सिंगल लेटर ही होगा उसका सिंबल। अगर दो लेटर का सिंबल बन रहा है तो उस केस में जो दूसरा लेटर होगा वो हमेशा छोटा होगा और पहला लेटर जो होगा वो हमेशा बड़ा होगा। ठीक है, ऐसे ही सिंबल ऑफ सम एलिमेंट जो है वो आपको याद रखनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे क्लोरीन, एग्जाम में पूछ लेगा क्लोरीन का सिंबल क्या है तो सी एल। ठीक है, ये याद रखना है। जिंक का सिंबल क्या है, जेड एन, ये तो आपको याद करना ही पड़ेगा। यहाँ पर आप इसका स्क्रीनशॉट खींचेंगे और जिस तरह से आप अपने नोट्स बना रहे हैं उनमें इन सिंबल्स को याद करेंगे। जैसे बैरियम का क्या होता है, बी ए, एग्जाम में पूछेगा बैरियम का सिंबल बताओ, बी ए। सिर्फ इतने ही सिंबल आप याद कर लीजिए। बेसिकली तो क्या होता है, जिनके एटॉमिक नंबर एक से लेके बीस हैं, जैसे पहला आता है आपका हाइड्रोजन, फिर आता है आपका हीलियम, है ना, और फिर आपका ट्वेंटी में आ जाता है कैल्शियम। तो शुरू में जो एक से लेके बीस तक के एलिमेंट हैं, मोस्टली आपको उनके नाम जो हैं वो याद करने हैं। पहले भी मैंने एक से लेके बीस तक के एलिमेंट आपको सारे बता रखे हैं, तो उनके जो सिंबल हैं वो आपको अच्छे से याद होने चाहिए। बाकी ये टेबल मोर देन इनफ है।
आप इन सब के सिंबल के नेम याद कर लीजिएगा। जैसे एल्युमिनियम का ए एल हो गया, आर्गन का आपका ए आर हो गया, ऐसे ही यहाँ पर ब्रोमीन का बी आर हो गया, कैल्शियम का सी ए, कार्बन का सी, क्लोरीन का आपका सी एल हो गया, कोबाल्ट का सी you, copper का पूछा जाता है एग्जाम में तो सी यू हो गया। याद रखिए कोबाल्ट का सी ओ होता है और कॉपर का सी यू होता है। गोल्ड का एग्जाम में काफ़ी पूछा जा सकता है, काफ़ी बार आता भी है अदर एग्जाम्स में, तो गोल्ड का आप याद रखेंगे ए यू. अब आप कहेंगे गोल्ड में तो ना ए आ रहा है ना यू आ रहा है, उसको अभी हम आगे देखेंगे कि गोल्ड का नाम ए यू क्यों रखा गया है, ठीक है। हाइड्रोजन का पहला लेटर क्या है, एच है, तो वो एच हो गया। आयोडीन का पहला लेटर क्या है, आई है। आयरन का भी देखिए, आयरन शब्द में कोई भी लेटर नहीं आ रहा, फिर भी इसका जो सिंबल है वो एफ ई है, वो क्यों है वो अभी हम आगे देखेंगे। तो इसका सिंबल क्या है, एफ ई है आयरन का, वो आपको याद रखना है। लेड, लेड का सिंबल बिल्कुल रट लीजिएगा, इसका सिंबल होता है पी बी, प्लम्बम। ये मैं भी बताऊंगी आगे, अभी हम देखेंगे कि लेड शब्द में तो कहीं भी पी बी नहीं आ रहा, फिर भी इसका नाम पी बी क्यों है, है ना। तो लेड आप याद रखेंगे पी बी। मैग्नीशियम का एम जी, नियॉन का, नियॉन का होता है आपकी एन ई, जो कि आपकी ये क्या होती है, स्टेबल गैस होती है, है ना। नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का सिंबल होता है आपका एन, ऑक्सीजन का होता है ओ, पोटाशियम का सिंबल आप याद रखेंगे, इसका नाम होता है के, है ना। और क्यों होता है अभी हम समझेंगे। तो पोटाशियम का नाम याद रखना है, सिंबल इसका क्या होता है के। सिलिकॉन का क्या होता है एस आई. एग्जाम में आएगा एस आई किसका सिंबल है, तो चार ऑप्शन देगा, तो वहां पर याद रखेंगे वो किसका है, सिलिकॉन का है। सिल्वर का एग्जाम में पूछ लेता है, जैसे गोल्ड का आपका ए यू होता है, सेम ऐसे ही सिल्वर का जो है वो आपका ए जी होता है। बहुत ही अच्छे से याद रखना है। सोडियम जिसका एटॉमिक नंबर ग्यारह होता है, इसका जो सिंबल है वो क्या होता है, एन ए। एन ए किसका सिंबल है आपका, सोडियम का। सल्फर, सल्फर का सिंबल क्या होता है, जो कि नॉन मेटल है, इसका सिंबल होता है आपका एस। यूरेनियम का सिंबल क्या होता है, यू. और जिंक का सिंबल क्या होता है, यहाँ पर भी लिखा था जेड एन। तो आप स्क्रीनशॉट खींचेंगे और सारे सिंबल अपना अच्छे से याद कर लीजिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब हम समझेंगे कि कैसे जो गोल्ड है, है ना, गोल्ड है उसका सिंबल जी ना होकर या जियो ना होकर उसका सिंबल आपका ए यू क्यों है। सेम ऐसे ही अगर मैं सिल्वर की बात करूं तो सिल्वर में जो उसका सिंबल है वो ए जी क्यों है, है ना, वो चीज़ अब हम देखते हैं। देखिए, other symbol have been taken from the name of element in Latin, Greek और जर्मन। जो उनके शब्द हैं, जैसे जो गोल्ड है, गोल्ड का अगर कोई लैटिन शब्द रहा है तो जो लैटिन शब्द उसका रहा है उसी के अकॉर्डिंग हम उसका नाम रख देंगे। एग्जाम्पल के तौर पर आप समझिएगा, जैसे the symbol of iron is F E, From its Latin name ferrum. Exam में ये क्वेश्चन बनता है कि जो आयरन होता है इसका सिंबल एफ ई क्यों होता है? वो एफ ई इसलिए होता है क्यों? क्योंकि जो आयरन का लैटिन नेम है वो क्या है? वो फेरम है। तो एग्जाम में ये भी आता है कि आयरन का लैटिन नेम क्या होता है, तो वो उसका फेरम होता है और फेरम के अकॉर्डिंग ही एफ ई जो है वो शब्द लिया गया है, इसलिए जो आयरन है, जो लोहा है, उसका सिंबल आपका क्या होगा? वो एफ ई होगा। सेम ऐसे ही इन्होंने बोला है जो सोडियम होता है इसका सिंबल आपने देखा होगा, सोडियम का सिंबल क्या होता है? वो आपका एन ए होता है। क्या होता है? एन ए होता है। और एन ए क्यों होता है? क्योंकि ये भी अपने लैटिन वर्ड से ही आया है और इसका लैटिन वर्ड क्या होता है? वो होता है नेट्रियम। इनको बहुत ही अच्छे से याद कर लीजिएगा कि सोडियम का जो लैटिन वर्ड है वो क्या होता है? नेट्रियम, और नेट्रियम से ही आपका क्या आया है? एन ए आया है। सेम ऐसे ही जो पोटाशियम है आप देखते हैं उसका सिंबल क्या होता है? के होता है, और वो भी अपने लैटिन नेम से ही आया है, कैलियम। ये एग्जाम में बनेंगे तो याद रखेंगे पोटाशियम किससे आया है? अपने लैटिन वर्ड कैलियम से आया है और इसीलिए उसका सिंबल क्या होता है? आपका के होता है। ठीक है, तो ये वही सिंबल हैं जिनके यूनिक केमिकल सिंबल होते हैं। क्यों? क्योंकि या तो हम इनको इनके लैटिन वर्ड या इनके जो जर्मन हैं या जो ग्रीक वर्ड हैं उनके अकॉर्डिंग इनके सिंबल को हम रख देते हैं। और अब आपको याद करने होंगे ये सारे सिल्वर। सिल्वर का जो लैटिन नेम है वो क्या है? वो है आपका अर्जेंटम, और अर्जेंटम के बेसिस पर ही इसका क्या रखा गया है? ए जी जो है वो इसका सिंबल सिल्वर का रखा गया है। याद रख लीजिएगा इसका लैटिन नेम क्या है? अर्जेंटम। कॉपर का क्या है? कुपरम। ठीक है, ये याद रखना है, सी यू क्या है? कुपरम। बिल्कुल रट लीजिएगा इनको, कॉपर का कुपरम। और गोल्ड का आपका ऑरम, तभी तो गोल्ड का सिंबल क्या होता है? ए यू, तो वो क्या है उसका लैटिन वर्ड? ऑरम। आयरन का लैटिन वर्ड क्या है? फेरम, तो इसलिए क्या हो गया? एफ ई हो गया। मरकरी का लैटिन वर्ड क्या होता है? वो होता है हाइड्रा, हाइड्रोजिरम, और इसी वजह से उसका सिंबल क्या हो जाता है? वो आपका एच जी हो जाता है। सेम ऐसे ही पोटाशियम का लैटिन नेम क्या है? कैलियम, और उसका सिंबल क्या हो जाता है? के। सोडियम का नेट्रियम। लेड, लेड का याद रखेंगे जैसे हमने पढ़ा था पीबी, तो इसका लैटिन नेम क्या होता है? प्लम्बम। प्लम्बम इसका लैटिन नेम होता है, इसलिए इसका नाम क्या होता है? इसका जो सिंबल होता है वो आपका पीबी होता है। एंटीमनी का जो लैटिन नेम है वो है स्टीबियम, और इसे हम एस बी से डिनोट करते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट है, ऐसे ही आते हैं, ज़रूरी नहीं है एग्जाम में आयरन पूछेगा, क्योंकि आयरन तो सबको पता है कि उसका लैटिन नेम फेरम हो जाएगा। तो एग्जाम में क्वेश्चन कौन सा पूछेगा? एंटीमनी पूछेगा। तो याद रखेंगे उसका जो लैटिन नेम है वो क्या है? वो है आपका स्टीबियम, और स्टीबियम का सिंबल क्या होता है? S B. Tungsten most important है, ये एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है कि इसका सिंबल डब्ल्यू क्यों होता है। इसका सिंबल डब्ल्यू इसलिए होता है क्योंकि ये अपने लैटिन वर्ड से ड्राइव होता है, और इसका लैटिन वर्ड क्या होता है? वो होता है वॉल्फ्रम। तो ये बहुत अच्छे से याद रखना है कि टंगस्टन का जिसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा हाई होता है, तभी तो क्या होता है, जो बल्ब होते हैं उनमें टंगस्टन का तार होता है ताकि वो आसानी से ना टूटे, तो उनका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो बहुत ही हाई होता है। वो क्या है आपका वॉल्फ्रम, और उसी पर उसका सिंबल क्या है, डब्लू। एग्जाम में टंगस्टन का पूछ सकता है तो आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर लिखा है जो अबव टेबल है उसमें जो पोटाशियम है और ये जो टंगस्टन है derived from the first letter of their Latin और German name, it can be treated as exception only, है ना, क्योंकि यहाँ पर बाकी सबके देखिए अगर मैं सिल्वर की बात करूँ तो इसका भी दो लेटर हैं ए जी, कॉपर की बात करूँ तो इसका भी कुप्रम दो लेटर हैं, एल्युमिनियम की बात करूँ तो आपका वैसे भी ए एल होता है, है ना, वो अलग हो गया, वो तो लैटिन वर्ड से नहीं है। पोटाशियम को और टंगस्टन को छोड़ दिया जाए, बाकी सारे जो इसमें एलिमेंट हैं उनके दो वर्ड हैं, दो लेटर के सिंबल हैं, लेकिन पोटाशियम और टंगस्टन ये दोनों एक ही लेटर के सिंबल हैं, इसलिए ये एक्सेप्शन भी हो गया। पोटाशियम क्या है, कैलियम, इसका लैटिन वर्ड पूछ सकता है एग्जाम में। टंगस्टन का लैटिन वर्ड क्या है, वॉल्फ्रम, इसको याद कर लीजिएगा आप अच्छे से, ठीक है। अब हम समझेंगे कि आयन क्या होते हैं, और ये आपको एक आइडिया होगा कि हर एलिमेंट के अंदर एक कैपेसिटी होती है, या तो वो इलेक्ट्रॉन गेन करता है या फिर वो इलेक्ट्रॉन को लूज़ करता है, और इसी चीज़ को हमें समझना है एज आ आयन फॉर्म, जो उन पर चार्ज आता है जब वो इलेक्ट्रॉन को गेन करेंगे या फिर इलेक्ट्रॉन को लूज़ करेंगे, और वो कैसे करते हैं, वो क्यों करते हैं, ये भी चीज़ हम अच्छे से इसमें समझ लेंगे, ठीक है। अब जैसे आपको ये पता होता है कि एक एटम होता है, परमाणु होता है, और उसके केंद्र में नाभिक होता है, न्यूक्लियस होता है, और न्यूक्लियस के अंदर आपका न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होता है, और प्रोटॉन आपका पॉजिटिव चार्ज और न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं होता, जिसकी वजह से अगर मैं पूरे न्यूक्लियस नाभिक की बात करूँ तो उसमें ओवरऑल क्या चार्ज हो जाता है, आपका पॉजिटिव चार्ज हो जाता है। और जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो इस नाभिक के, इस न्यूक्लियस के आसपास अपनी अपनी शैलों में, ये हमने पहले भी अच्छे से पढ़ा है, अपनी अपनी शैलों में चक्कर लगाते रहते हैं। डिपेंड करता है कि उसका एनर्जी लेवल क्या है और उसी के अकॉर्डिंग वो उसी शैल में उसी हिसाब से चक्कर लगाते हैं, ठीक है। अब ये जो इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, ये चाहते हैं कि हम हमेशा, जैसे मैंने आपको बताया था कि जो शेल नंबर वन होती है उसमें मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने हो सकते हैं, दो हो सकते हैं, ये हमने पहले पढ़ा है। पहले अगर नहीं देखी है वीडियो तो उसको देख लें, उसके बाद समझेंगे तो और अच्छे से समझ में आएगा। दूसरी शेल जिसे हम के बोलते हैं, दूसरी शेल जो है, जो हमारी एल होती है या दूसरी शेल होती है, उसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, आठ होते हैं। और तीसरी शेल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, अट्ठारह होते हैं। तो हर इलेक्ट्रॉन्स क्या चाहते हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या चाहते हैं, हम स्टेबल रहें। वो जिस सेल में है वो चाहते हैं हम दो रहें, अगर वो दूसरी शेल में है तो वो चाहेंगे हम आठ रहें, अगर वो तीसरी शेल में है तो उसमें भी वो अपना ऑक्टेट पूरा कर सकते हैं। मैंने बताया था, है ना, कि जो होता है इसके लिए इसकी लास्ट शेल क्या होगी, उसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, आठ होंगे। तो ये अपने ऑक्टेट से भी काम चला लेते हैं। अगर यहाँ पर आठ एलिमेंट हैं तब भी काम चल जाएगा, और अगर पूरे अट्ठारह बन जाते हैं तो, तो बहुत ही बढ़िया बात है, नहीं तो ये आठ में भी अपना काम चला लेते हैं। तो इस तरह से ये सारे जो एलिमेंट में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो घूमते रहते हैं वो स्टेबल स्टेट में रहना चाहते हैं। अब जैसे अगर मैं सोडियम की बात करूँ, एन ए, आपको एक से लेके बीस, बीस तक के जो एलिमेंट हैं उन्हीं से रिलेटेड समझना है। बहुत ज़्यादा डिटेल में इलेक्ट्रॉनिक जो आपकी कॉन्फ़िगरेशन है उसके अंदर हम, हमें नहीं जाना है, वो सिलेबस में नहीं है। तो एक से बीस के एलिमेंट, जब इससे अगली वीडियो आएगी ना उसमें मैं आपको शॉर्ट ट्रिक से एक से बीस तक के एलिमेंट के एटॉमिक नंबर, ये देखिए जो आयन वाली टेंडेंसी होती है ना, लूज करने की, गेन करने की, कैटायन और एनायन जिसे हम अभी देखेंगे, ये डिपेंड करता है किस पर, एटॉमिक नंबर पर। तो आपको एक से लेके बीस तक के एलिमेंट, जैसे पहला एलिमेंट क्या है हाइड्रोजन, और हमारा बीसवां एलिमेंट क्या है कैल्शियम, है ना। तो एक से लेके, सॉरी यहाँ पर सी एल लिख दिया है, सी ए, कैल्शियम का क्या होता है सी ए। तो हाइड्रोजन और कैल्शियम पूरे एक से लेके बीस होते हैं। इन सारे एलिमेंट के नाम आपको याद होने चाहिए और फिर इसी के अकॉर्डिंग इनका एटॉमिक नंबर होता है। जैसे हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन है, दूसरे नंबर पर क्या आता है हीलियम, तो हीलियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है दो। कैल्शियम जो है वो हमारे बीसवें नंबर पर आता है, इसलिए उसका एटॉमिक नंबर क्या होता है बीस। और अगर मैं सोडियम की बात करूँ तो वो हमारा ग्यारहवें नंबर पर आता है और उसका एटॉमिक नंबर क्या होता है वो फिर ग्यारह ही होगा, है ना। सोडियम के बाद आता है आपका मैग्नीशियम, तो मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर हो जाता है आपका बारह, है ना। और उसके बाद जो एल्युमिनियम होता है वो आपका आ, क्या होता है थर्टीन, ग्यारह, बारह, तेरह, तो एल्युमिनियम आपका तेरहवें नंबर पर आता है, इसलिए उसका एटॉमिक नंबर क्या हो जाता है तेरह। और इन्हीं के बेसिस में हम देखेंगे कि किस तरह से ये इलेक्ट्रॉनों को गेन करेंगे या फिर लूज करेंगे। अब जैसे सोडियम है, मैं आपको समझाती हूँ, तो इसकी पहली शेल में इसका एटॉमिक नंबर क्या होगा ग्यारह, और इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा ये मैंने पहले भी समझा रखा है। पहले सेल में दो, फिर दूसरे शेल में कंप्लीट कितने चाहेगा आठ, और तीसरे शेल में कितने होगा एक। तो कुल जो जितना एटॉमिक नंबर होता है वही तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो कितने किस हिसाब से डिवाइडेड होंगे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन। पहली शेल में तो दो इलेक्ट्रॉन हो गए, स्टेबल हो गया। फिर दूसरी शेल में आठ इलेक्ट्रॉन हो गए और वो भी स्टेबल हो गया। लेकिन तीसरी शेल में एक इलेक्ट्रॉन आ गया और ये स्टेबल नहीं है। अब ये क्या चाहेगा कि या ये चाहेगा कि भैया मुझे कोई ले लो और ताकि मैं अपना स्टेबल स्टेट में ही रहूँ, क्योंकि इसे स्टेबल होने के लिए अभी सात और चाहिए। तो अब ये चाहेगा कि मैं यहाँ से निकल जाऊँ। सात लेने की वजह सबसे आसान क्या हम कहो, सात इलेक्ट्रॉन और लेने की वजह ये क्या सोचेगा कि मैं खुद चला जाऊँ, है ना, क्योंकि एक निकलना बहुत आसान है और सात लेना बहुत टफ है। तो ये क्या सोचेगा कि मैं यहाँ से निकल जाऊँ और अपनी स्टेबल स्टेट में बना रहूँ। तो यही टेंडेंसी जिसमें वो एलिमेंट के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो निकलेंगे या फिर आएँगे, वही क्या है उसमें कैटायन और एनायन वाली टेंडेंसी है, उसी को हमें समझना है। इसलिए Na के ऊपर क्या होता है, एक प्लस चार्ज होता है। इसका मतलब क्या होता है, क्योंकि जब ये शेल में जाता है टू एट वन, तो ये अपने एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर देता है।
और लूज करने की वजह से, है ना, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से क्या हो गया, चला गया। और जब ये एक इलेक्ट्रॉन चला गया तो यही वाली जो प्रॉपर्टी है वो आपकी क्या कहलाती है, वो होती है आपकी कैटायन, जिसमें क्या हो जाता है, आपके इलेक्ट्रॉन जो हैं चले जाते हैं और आपके जो वो एलिमेंट है उसके ऊपर प्लस चार्ज आ जाता है। और यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन गया, इसलिए जो सोडियम है उसके ऊपर खाली सिंगल प्लस चार्ज आ गया। आप थोड़ा सा देख लेते हैं, द एटम और group of atom on which an independent charge exist, उसे ही हम क्या बोलते हैं, आयन बोलते हैं। जैसे सोडियम पे एक इंडिविजुअल प्लस चार्ज है तो यही क्या है, यही उसका आयन है। जैसे क्लोरीन है, क्लोरीन पर एक माइनस चार्ज है तो वही क्या है, जो उस पर इंडिविजुअल चार्ज है, या तो पॉजिटिव होगा या निगेटिव होगा, वही क्या है, वही उसका आयन होता है। और याद रखेंगे ये दो ही टाइप के होते हैं, एक पॉजिटिवली चार्ज आयन, एक निगेटिवली चार्ज आयन। अब आप याद कैसे रखेंगे, जो पॉजिटिवली चार्ज आयन होते हैं वो आपके कैटायन होते हैं। थोड़ा सा याद रखना है बस, पॉजिटिवली चार्ज आयन क्या होते हैं, आपके कैटायन होते हैं, और निगेटिवली चार्ज आयन क्या होते हैं, एनायन होते हैं। मतलब अब यहाँ पर और देखिए, जैसे सोडियम है, सोडियम ने अपने इलेक्ट्रॉन को लूज कर दिया है ना, तो लूज करने की जो प्रॉपर्टी है वो क्या कहलाती है, वो आपकी कैटायन होती है, है ना। याद रखेंगे जिसमें लूज करने की प्रॉपर्टी होती है, जिस एलिमेंट में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकल कर जाएँगे ताकि वो स्टेबल रहें, तो वही जो इलेक्ट्रॉन लूज करने की टेंडेंसी है वो कैटायन होती है। और यहाँ से एक चला गया तो इसलिए क्योंकि माइनस चला गया तो फिर सीधी सी बात है यहाँ पर क्या आएगा, प्लस आ जाएगा। अब देखिए एनायन जो होते हैं, ये सिर्फ समझाने के पर्पज़ से बोला है। जब एनायन की बात करूँ तो एनायन में क्या होगा कि वो इलेक्ट्रॉन देंगे नहीं, वो इलेक्ट्रॉन लेंगे। जैसे क्लोरीन होता है तो क्लोरीन देता नहीं है, उस पर एक की कमी होती है, है ना। क्लोरीन जो होता है जब उसकी हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो उसमें हम देखेंगे कि उसमें एक जो आखिरी शेल होगी ना उसमें सात होंगे, तो उसको एक चाहिए होगा। तो जब इलेक्ट्रॉन लेते हैं, है ना, किसी भी एलिमेंट को जब इलेक्ट्रॉन चाहिए होता है तो वो उसकी प्रॉपर्टी क्या कहलाती है, वो उसकी प्रॉपर्टी कहलाती है एनायन। और उस केस में उस पर एक इलेक्ट्रॉन आ गया है, मतलब एक माइनस वहाँ पर आ गया, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का चार्ज माइनस होता है तो वहाँ पर एक माइनस आ गया है, तो इसलिए उसके ऊपर माइनस चार्ज आ जाएगा। ये बहुत ध्यान रखना है। कैटायन का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉन चला गया, और एनायन का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉन आ गया। और जब इलेक्ट्रॉन जाता है तो आपका प्लस चार्ज आता है, और जिस केस में इलेक्ट्रॉन आपका आ रहा है, क्योंकि वो माइनस चार्ज है वो आ रहा है, तो सीधी सी बात है एलिमेंट के ऊपर भी माइनस साइन आ जाएगा और वो इंडिकेट करेगा क्या कि इसने इलेक्ट्रॉन क्या है बाहर से लिया है। और अगर प्लस चार्ज है तो वो इंडिकेट करेगा कि इसने इलेक्ट्रॉन दे दिया है, और इलेक्ट्रॉन देना आपका क्या कहलाता है, फिर से बता रही हूँ मैं, वो कैटायन कहलाता है, और इलेक्ट्रॉन लेना क्या कहलाता है, वो आपका एनायन कहलाता है।
तो ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। यहाँ पर भी लिखा है कैटायन क्या होता है जिसमें पॉजिटिव चार्ज है, और एनायन क्या है जिस पर आपका नेगेटिव चार्ज है। कैटायन क्या होगा, इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा, एनायन क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को गेन करता है। अब यहाँ पर हम एमजी मैग्नीशियम को और थोड़ा सा मैं समझा देती हूँ ताकि चीज़ें बिल्कुल ही अच्छे से आपको क्लियर हो जाएँ। देखिए मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है, वो होता है आपका बारह। मैग्नीशियम का कितना होता है, बारह। अब हम बारह को फिल करते हैं क्योंकि जितने नंबर ऑफ इसका एटॉमिक नंबर परमाणु संख्या बारह है तो इसमें जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे वो परमाणु संख्या पर डिपेंड करते हैं और वो भी कितने हो जाएँगे, बारह। तो चलिए पहली शेल में कितने आएँगे, दो। दूसरी शेल में कितने आएँगे, ये मैंने आपको अच्छे से बता रखा है, आठ, तो दस फिल हो गए। तीसरी शेल में कितने आएँगे, क्योंकि एटॉमिक नंबर बारह है तो वो दो आएँगे। तो ये जो दो एक्स्ट्रा हैं इसको या तो छः और चाहिए या फिर ये दो दे दे तो ये स्टेबल हो जाएगा। तो ये छः लेना लेना कठिन है ना, तो इस केस में ये दो जो इलेक्ट्रॉन है अपने दे देगा। तो यहाँ पर जब ये इलेक्ट्रॉन दो बाहर चले जाएँगे, सीधी सी बात है दो इलेक्ट्रॉन चले गए, कमी हो गई, तो यहाँ पर कौन सा चार्ज आ जाएगा, प्लस चार्ज आ जाएगा। तो वो भी कितने से आएगा, टू से। तो जैसे यहाँ पर लिखा है देखिए मैग्नीशियम एमजी के ऊपर ऐसे लगा है टू प्लस, क्योंकि इसने दो इलेक्ट्रॉन लूज करे हैं और ये जो प्लस चार्ज है ना ये क्या बता रहा है, कैटायन बता रहा है। समझ में आएगा। जैसे एल्युमिनियम होता है, आप एल्युमिनियम को देखेंगे तो उस पर थ्री प्लस होता है, इसका मतलब वो तीन इलेक्ट्रॉनों को लूज कर देता है। और जो निगेटिव चार्ज आएगा इसका मतलब उन्होंने इलेक्ट्रॉन लिया है। यहाँ पर देखिए क्लोरीन लिखा है, यहाँ पर देखिए आपका सल्फेट है। अगले वीडियो में हम देखेंगे, ये आपको याद ही करने पड़ेंगे कि सल्फेट पर कितने नेगेटिव चार्ज चार्ज होता है, वो दो नेगेटिव चार्ज होता है। इसको तो याद करना पड़ेगा। नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे अब हम टेबल और वहाँ पर हम केमिकल फार्मूला कैसे बनाते हैं वो भी अच्छे से समझ लेंगे। ये कार्बोनेट हो गया है ना, सी ओ थ्री क्या होता है, कार्बोनेट, इस पर भी टू माइनस नेगेटिव चार्ज होता है, है नहीं। ऐसी आपका फॉस्फेट हो गया, ये ये भी आपका सल्फेट ही है। फॉस्फेट जो फॉस्फेट होता है उस पर थ्री माइनस होता है, मतलब ये तीन इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, लेता है। माइनस चार्ज क्या बता रहा है, अगर किसी भी एलिमेंट पर माइनस चार्ज है तो ये बता रहा है कि उसमें नंबर, उसने इलेक्ट्रॉनों को लिया है, क्योंकि वहाँ पर माइनस क्या बता रहा है, वहाँ पर इलेक्ट्रॉन आए हैं और इलेक्ट्रॉन का साइन ही माइनस होता है, तो उसी से आप याद कर लेंगे और ये चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। और अब अगली क्लास में हम इसको बड़ी आसानी से जो इसके केमिकल फार्मूला है वो हम बना देंगे। क्यों? क्योंकि हमें कैटायन एनायंस सब अच्छे से पता चल गया है। बहुत ज़्यादा डिटेल में हमें नहीं जाना है, सिर्फ एक से बीस एलिमेंट जो हैं उनमें ही पूछ सकता है आपको, वो मैं याद भी करा। देखिए जैसा कि मैंने बोला था कि सबसे पहले मैं आपको वन से लेके ट्वेंटी तक के सारे एलिमेंट जो हैं पीरियोडिक टेबल में वो आपको लर्न करा दूँगी, जिससे क्या हो जाएगा आपको एक से बीस नंबर तक के जो एलिमेंट हैं, तत्व हैं, उनके एटॉमिक नंबर, परमाणु संख्या जो है वो आपको याद हो जाएगी, क्योंकि वो काफ़ी जगह आपकी हेल्पफुल होती है। जितनी परमाणु संख्या होती है उतने ही नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन होते हैं और उतने ही नंबर ऑफ़ प्रोटॉन होते हैं। तो एटलीस्ट वन से लेकर ट्वेंटी तक के एलिमेंट आपको लर्न होने चाहिए। तो इसके लिए बहुत ही अच्छी ट्रिक है। ट्रिक क्या है, हाई हेलो लिसन। और इससे जो हाई है ये सबसे पहले बताएगा हाइड्रोजन का, जिसका एटॉमिक नंबर होगा वन।
एच ई हेलो में आ जाएगा आपका हीलियम, जिसका एटॉमिक नंबर होगा टू। उसके बाद आएगा लिसन में एल आई, जिसका एटॉमिक नंबर होगा थ्री, that is lithium. तो हाई हेलो लिसन में आपको वन टू थ्री एलिमेंट याद हो गए। पीरियोडिक टेबल में लाइन से लगे हुए हैं ये। पहले आपका हाइड्रोजन आता है, फिर हीलियम, फिर लिथियम, और यही इनके एटॉमिक नंबर हो जाते हैं वन टू थ्री। तो हाई हेलो लिसन। उसके बाद क्या है, B B C news on Friday night, B B C news on Friday night. तो बी बी सी, पहले बी से क्या हो जाएगा आपका बेरिलियम, और बेरिलियम का सिंबल होता है बी ई, और इसका एटॉमिक नंबर होता है फोर। उसके बाद आ जाएगा बी से बी बी सी न्यूज़ में दूसरा बी जो होगा वो होगा आपका बोरॉन के लिए। उसके बाद सी जो होगा वो हो जाएगा आपका कार्बन के लिए, और कार्बन का एटॉमिक नंबर कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा छः। तो ट्रिक के अकॉर्डिंग क्या हो गया, hi hi hello listen B B C news. News में एन जो है वो हो जाएगा आपका नाइट्रोजन के लिए, जिसका एटॉमिक नंबर कितना हो जाएगा सात। न्यूज़ ऑन, ऑन में जो ओ है वो रिप्रेजेंट करेगा ऑक्सीजन को, जिसका एटॉमिक नंबर है आठ। B B C news on, फिर क्या बताया था मैंने, फ्राइडे नाइट, तो फ्राइडे से एफ हो जाएगा आपका फ्लोरीन, जिसका एटॉमिक नंबर होगा कितना, नौ। फिर हो जाएगा फ्राइडे नाइट, नाइट में फिर से एन ई आ गया तो वो हो जाएगा आपका नियॉन के लिए। तो एक से दस तक के एलिमेंट तो आप ऐसे याद करेंगे इस ट्रिक से, hi hello listen B B C news on Friday night. तो ये सारे आपको याद हो जाएंगे, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine और फिर नियॉन। तो ये दस याद होने के बाद आगे कैसे याद करेंगे, का ना मांगो अल्लाह से में फ़ोन स्कूटर कार, फ़ोन से हो जाएगा आपका फॉस्फोरस जिसका एटॉमिक नंबर होगा पंद्रह, फिर स्कूटर से हो जाएगा आपका एटॉमिक नंबर सोलह, और क्लोरीन जो है वो हो जाएगा एटॉमिक नंबर सत्रह, एस से सल्फर। तो याद रखिए ना मांगो अल्लाह से फ़ोन स्कूटर कार, तो ये सत्रह एलिमेंट आपको याद हो गए। कैल्शियम आप याद रखेंगे बीस है, उससे ऊपर याद रखेंगे पोटाशियम उन्नीस है, और उससे ऊपर याद रखेंगे आर्गन जो आपका अट्ठारह है। तो ये नीचे से आप याद कर लीजिएगा कि बीस नंबर का जो एटॉमिक नंबर है वो कैल्शियम का है, उन्नीस नंबर पर हमारा पोटाशियम होता है जिसका सिंबल क्या होता है आपका के होता है, और उससे ऊपर होता है आपका आर्गन। तो इस तरह से आपको ये बीस एलिमेंट याद हो जाएंगे और इनके एटॉमिक नंबर क्या बताई थी ट्रिक एक बार और सुन लीजिए, hi hello listen BBC news on Friday night, ना मांगो अल्लाह से फ़ोन स्कूटर कार। तो इससे सत्रह याद हो जाएंगे और बाद के तीन आप ऐसे ही याद कर लेंगे, कैल्शियम, पोटाशियम और आर्गन आपके। तो इस तरह से ये पूरे आप याद कर लीजिएगा, मैंने ट्रिक भी बता दी है। एटलीस्ट बचे हुए भी आप याद कर सकते हैं अगर आप करना चाहें, जैसे कॉपर का आप याद रखेंगे, जिंक का याद रख लीजिएगा, आयरन का याद रख लीजिएगा, कोबोल्ट का याद रख लीजिएगा, है ना। तो ये सब आप याद रख सकते हैं। चलिए अब हम जो हमारा टॉपिक था जिसमें हम पढ़ेंगे आज कि कैसे हम केमिकल फॉर्मूला बनाएंगे, तो उसके लिए पहले हमें ये समझना होगा। देखिए जैसे प्रीवियस वीडियो में हमने अच्छे से समझ लिया था कि, अ, जो कोई भी एलिमेंट होता है उसकी लास्ट शेल में जितने नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन बच जाते हैं, या तो वो क्या कर देते हैं, अपने इलेक्ट्रॉन को लूज़ कर देते हैं, और लूज़ करने की टेंडेंसी को क्या बोलते हैं हम, कैटायन बोलते हैं, और जिसमें क्या जाता है आपका पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। या फिर वो क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन को गेन करते हैं, जिसको हम बोलते हैं एनायन, और वहाँ पर क्या आता है आपका नेगेटिव चार्ज। तो देखिए जैसे अगर मैं सोडियम की बात करूँ तो उसका एटॉमिक नंबर अब आपको याद हो गया, वो कितना होता है, ग्यारह होता है। और जब हम इसे शेल में फिट कर, फिट करते हैं, ये सब पहले समझ रखा है, बस आगे का अब हमें समझना है। तो पहली शेल में दो आएँगे, दूसरी में आठ आएँगे और तीसरी में बचेगा एक। तो अब ये क्या करेगा, अपने एक इलेक्ट्रॉन को लूज करना, देना पसंद करेगा, और जब ये निकल के जाएगा तो सीधी सी बात है वो भी कितना इलेक्ट्रॉन निकाल रहा है, एक। तो यही इसकी क्या हो जाएगी, वैलेंसी हो जाएगी। तो याद रखिएगा वैलेंसी, यहाँ पर लिखा है वैलेंसी क्या होता है कि जो इलेक्-, जो एटम होता है वो अपने अंदर जो शेल में इलेक्ट्रॉन है उनको कितना लूज करेगा या कितना गेन करेगा, वही टेंडेंसी क्या कहलाती है आपकी, वैलेंसी कहलाती है। तो सोडियम है, सोडियम यहाँ पर एक लूज करेगा तो इसकी वैलेंसी क्या हो जाएगी, प्लस वन। और मैंने बताया था जब लूज करते हैं तो प्लस का चार्ज आ जाता है, इसलिए आप देखेंगे यहाँ पर लिखा है एक वैलेंसी वाले, मतलब जो अपना या तो एक इलेक्ट्रॉन लूज करेंगे या अपना एक इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, गेन करेंगे। तो पहले हम देखते हैं कि कौन से वैलेंसी एक, जिनकी एक वैलेंसी होती है, या तो वो अपना इलेक्ट्रॉन लूज करते हैं या वो इलेक्ट्रॉन को गेन करते हैं। जो इलेक्ट्रॉन को लूज करते हैं वो क्या होते हैं आपके, जिन पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा वो होंगे आपके कैटायन। तो यहाँ पर सोडियम, पोटाशियम, सिल्वर और कॉपर, ये अब आपको याद करने पड़ेंगे, ठीक है। सोडियम, पोटाशियम, सिल्वर, कॉपर, ये सब अपना एक एक इलेक्ट्रॉन लूज करते हैं आखिरी शेल में, इसलिए इनके ऊपर सबके ऊपर प्लस वन चार्ज आ जाता है और इनकी वैलेंसी भी कितनी होती है, वन होती है। उसके बाद अगर नॉन मेटेलिक एलिमेंट में बात करूँ तो ये जितने एलिमेंट हैं ये एक इलेक्ट्रॉन को लेते हैं हाइड्रोजन को छोड़कर, ठीक है। हाइड्रोजन क्या करेगा, एच प्लस आयन बना रहा है, इसका मतलब ये भी अपने एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर रहा है, ठीक है। उसके अलावा जो हाइड्राइड है, याद रखेंगे जैसे होता है ना बहुत के आगे हाइड्राइड लगा होता है, तो हाइड्राइड जब भी होगा तो याद रखेंगे वो अपना एक इलेक्ट्रॉन जो है गेन करेगा, क्योंकि उस पर माइनस चार्ज है और माइनस चार्ज जो एनायन होता है वो हमें ये बताता है कि उसमें इलेक्ट्रॉन आया है। सेम ऐसे ही क्लोरीन, क्लोरीन पर भी एक इलेक्ट्रॉन आता है, ब्रोमी, ब्रोमाइड और आयोडाइड, ये सारे के सारे एक इलेक्ट्रॉन को गेन करते हैं, इनकी वैलेंसी होती है माइनस वन। उसके बाद मैग्नीशियम, कैल्शियम, जिंक और आयरन और कॉपर, इनकी वैलेंसी क्या होती है, टू होती है। जैसे मैग्नीशियम है, सोडियम ग्यारह होता है, मैग्नीशियम बारह होता है, तो लास्ट शेल में आके दो इलेक्ट्रॉन बचेंगे और वो दो इलेक्ट्रॉन को लूज कर देंगे, तो उस पर दो का प्लस चार्ज आ जाएगा और उसकी वैलेंसी कितनी हो जाएगी, वो आपकी दो हो जाएगी, ठीक है। तो मैग्नीशियम की वैलेंसी दो होती है, कैल्शियम की वैलेंसी दो होती है, जिंक की वैलेंसी दो होती है, आयरन, कॉपर, इनकी वैलेंसी भी क्या होती है, आपकी दो होती है। कहने का मतलब ये दो इलेक्ट्रॉन को लूज करते हैं और तभी उनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। और ये आपको याद करनी पड़ेगी क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
सोडियम, मैग्नीशियम तेरहवें नंबर पर, तेरहवा एटॉमिक नंबर किसका होता है? एल्युमिनियम का होता है। तो इसका मतलब उसकी लास्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? तीन इलेक्ट्रॉन, और वो तीन इलेक्ट्रॉन को लूज कर देगा, तो इसलिए एल्युमिनियम पर कितना चार्ज आ जाता है? प्लस थ्री का चार्ज आ जाता है। यही इसकी वैलेंसी होती है। क्यों? क्योंकि ये तीन इलेक्ट्रॉन को लूज कर देता है, और जब ये तीन इलेक्ट्रॉन को लूज करता है तो इस पर थ्री प्लस प्लस थ्री का चार्ज आ जाता है। आयरन के भी दो होते हैं। आयरन का जो है वो जब हम इसका कॉन्फ़िगरेशन करते हैं तो प्लस टू भी आता है और प्लस थ्री भी आता है। बहुत ज़्यादा इसके डिटेल में नहीं जाना है, आप बस इतना ही याद रखिएगा, ठीक है। उसके अलावा देखिए जितने भी ऑक्साइड होंगे, मेटल ऑक्साइड, जिनके आगे भी ऑक्साइड लगा होगा उस ऑक्साइड की वैलेंसी कितनी होती है? माइनस टू, मतलब वो दो इलेक्ट्रॉन को गेन करता है। सल्फाइड की कितनी होती है? उसकी भी एस लगाकर माइनस टू, इसका मतलब वो भी दो इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा। उसके बाद नाइट्राइड, नाइट्राइड और नाइट्रेट में कंफ्यूज नहीं होता होना है। यहाँ पर लिखा है नाइट्राइड और यहाँ पर लिखा है नाइट्रेट। नाइट्राइड पर तो आपकी माइनस थ्री होती है, मतलब ये तीन इलेक्ट्रॉन को लेता है नाइट्राइड, और जो नाइट्रेट होता है एन ओ थ्री, ये अपना एक इलेक्ट्रॉन जो होता है ये एक लेता है। याद रखेंगे नाइट्रेट, नाइट्राइड जो होता है वो तीन इलेक्ट्रॉन लेता है, इसलिए उसकी वैलेंसी माइनस थ्री होती है, और नाइट्रेट जो होता है वो एक इलेक्ट्रॉन लेता है, इसलिए उसकी वैलेंसी एक होती है। सेम ऐसे ही अमोनियम, अमोनियम क्या होता है? एन एच फोर, ये आप, आप याद कर लीजिएगा। जैसे सल्फाइड क्या होता है? एस है ना, और माइनस टू इस पर वैलेंसी है। ऑक्साइड क्या होता है? ओ, और इस पर माइनस टू वैलेंसी है। जितने भी ऑक्साइड, सल्फाइड, कार्बोनेट, सल्फेट, ये सल्फाइड है, है ना, सल्फाइड, इन सब पर सब पर माइनस टू ही होती है, नॉर्मली आप याद रखेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर तो हमने नाइट्राइड देख लिया, उसके बाद अमोनियम देख लिया। अमोनियम का फॉर्मूला क्या होता है? एन एच फोर, ये भी याद रख लीजिएगा, और इस पर प्लस, मतलब ये एक इलेक्ट्रॉन को लूज करता है। उसके बाद आता है आपका हाइड्रोक्साइड ओ एच, और ये एक इलेक्ट्रॉन को गेन करता है। उसके बाद आ जाता है आपका नाइट्रेट, याद रखिएगा ये है नाइट्रेट और ये है नाइट्राइड। नाइट्रेट का फॉर्मूला होता है एन ओ थ्री और इस पर चार्ज आता है माइनस, मतलब ये एक इलेक्ट्रॉन को लेता है, ठीक है। उसके बाद हो गए कार्बोनेट। कार्बोनेट, ये सल्फेट यहाँ पर गलत लिखा है, ये सल्फेट नहीं होगा, एस ओ थ्री तो आपका सल्फर ट्राईऑक्साइड होता है और इसे हम सल्फाइट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सल्फाइट। इसको ठीक कर लीजिएगा, ये सल्फाइट है। तो सल्फाइट क्या होता है? एस ओ थ्री और इस पर भी दो नेगेटिव चार्ज होता है, मतलब ये दो इलेक्ट्रॉन को लेता है। सेम ऐसे ही आपका होता है सल्फेट, तो चेंज कर लीजिएगा, ये सल्फर ट्राईऑक्साइड या फिर सल्फाइट होगा आपका। उसके बाद सल्फेट आता है, सल्फेट होता है आपका एस ओ फोर और इस पर भी माइनस टू होता है, मतलब ये भी दो इलेक्ट्रॉन लेता है। फॉस्फेट है ना, फॉस्फेट को आपको याद रखना होगा, फॉस्फेट जो होता है वो होता है पी ओ फोर और इस पर होता है माइनस थ्री, मतलब ये तीन इलेक्ट्रॉन लेता है। तो ये सारी टेबल लर्न होनी चाहिए पूरी अच्छी तरह से, तभी आप जो हैं वो केमिकल फॉर्मूला अपना बना पाएंगे। तो अब हम समझेंगे कि किस तरह से हमें जो अपने फॉर्मूले हैं वो बनाने हैं। सबसे पहले फॉर्मूला हम बनाएंगे हाइड्रोजन क्लोराइड का। करना क्या है, हाइड्रोजन का सिंबल लिखेंगे एच और क्लोराइड मतलब क्लोरीन, उसका सिंबल क्या होता है सी एल। अब हाइड्रोजन की वैलेंसी मैंने आपको क्या बताई थी, प्लस वन, तो इसका मतलब उसकी वैलेंसी कितनी है वन। क्लोरीन की वैलेंसी कितनी बताई थी, माइनस वन, मतलब वो एक इलेक्ट्रॉन को लेता है और ये एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर रहा था, तो इसकी वैलेंसी भी कितनी हो जाएगी वन। प्लस माइनस साइन से अभी हम कोई रिलेशन नहीं देखेंगे। उसके बाद हम क्या कर देते हैं, सीधा इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं और हमारा फॉर्मूला बन जाता है। तो सबसे पहले एच लिखा है तो हम एच ही लिखेंगे, इसके नीचे क्या आ जाएगा वन आ जाएगा, और वन आना या ना लिखना एक ही बात है। सेम ऐसे ही सी एल हो जाएगा और इसके नीचे भी क्रॉस मल्टीप्लाई में वन है तो ये वन को हम रिप्रेजेंट नहीं करेंगे, सीधा हम इसको बोलेंगे H C L hydrochloric acid. तो इस तरह से ये फॉर्मूला बना। आगे देखते हैं सेकंड फॉर्मूला कैसे बनाएंगे हाइड्रोजन सल्फाइड का। तो देखिए हाइड्रोजन पर कितना चार्ज होता है प्लस वन का, और सल्फाइड पर मैंने अभी आपको दिखाया था कितना होता है एस माइनस टू, आप यहाँ पर देख सकते हैं, अभी तो आपको याद नहीं होगी। ये देखिए सल्फाइड पर कितना है एस माइनस टू, इसका मतलब इसकी वैलेंसी कितनी है वो आपकी दो है, और हाइड्रोजन की वैलेंसी कितनी है वो आपकी एक है। ठीक है, तो अब हम इन्हें सिर्फ लिखना होगा, हमें जैसे इसमें बोला है हाइड्रोजन का लिखेंगे हम एच और सल्फाइड का लिखेंगे हम एस। हाइड्रोजन की वैलेंसी कितनी होती है एक, सल्फाइड की वैलेंसी कितनी होती है दो। ये करने के बाद हम क्या करते हैं, इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं और जैसे सीक्वेंस होता है हम वैसे ही लिखते हैं। एच के साथ क्या है क्रॉस मल्टीप्लाई में टू है तो एच टू, और फिर ये एस के साथ वन है तो ये खाली एस रहेगा, तो ये एच टू एस, इस तरह से ये हमारा कंपाउंड जो है फॉर्मूला बन गया इसका हाइड्रोजन सल्फाइड का। ठीक है, उसके बाद हमें फॉर्मूला बनाना है कार्बन टेट्राक्लोराइड का। तो कार्बन का सिंबल कितना होता है सी, और क्लोराइड मतलब क्लोरीन, उसका सिंबल कितना होता है सी एल। अब हम देखेंगे कि इनकी वैलेंसी क्या होती है। देखिए कार्बन की वैलेंसी होती है आपकी चार। कैसे, कार्बन के पहले शेल में कार्बन का एटॉमिक नंबर कितना होता है छः, है ना, ये छः होता है, आप याद कर लीजिएगा, मुझे तो याद है तो इसलिए मेरे को हो रहे हैं। तो कार्बन का एटॉमिक नंबर होता है छः। जब हम इसको फिल करेंगे तो पहले शेल में तो दो ही आएंगे, दूसरे शेल में होने चाहिए आठ, लेकिन फिल कितने हुए चार। या तो ये चार इलेक्ट्रॉन देगा या चार इलेक्ट्रॉन लेगा, वैसे तो कार्बन शेयरिंग करता है, तो फिलहाल के लिए आप याद रखेंगे इसकी वैलेंसी क्या होगी, या तो ये चार लेगा या चार देगा, तो इसकी वैलेंसी हो जाती है चार। तो यहाँ पर कार्बन के नीचे लिख दिया कार्बन की वैलेंसी, और क्लोराइड की वैलेंसी तो आपकी पता ही है, वो एक इलेक्ट्रॉन को क्या करता है लेता है, तो उसकी वैलेंसी होती है एक। अब हमने क्या करा, क्रॉस मल्टीप्लाई करा इस तरह से, तो कार्बन के नीचे तो वन आएगा, उसको हम लिखेंगे नहीं, और सी एल क्रॉस मल्टीप्लाई में सी एल के नीचे देखिए यहाँ पर कितना है क्रॉस मल्टीप्लाई में चार, तो ये हो जाएगा सी सी एल फोर, और इस तरह से हमारा कार्बन टेट्राक्लोराइड का जो फॉर्मूला है वो बनकर तैयार हो गया। उसके बाद हम फॉर्मूला बनाएंगे मैग्नीशियम क्लोराइड का। देखिए मैग्नीशियम में मैंने आपको बताया था कितनी वैलेंसी होती है, दो। देखिए यहाँ पर लिखा भी है, ये रहा मैग्नीशियम, इसकी वैलेंसी होती है दो। और फिर क्या है हमारा क्लोराइड, क्लोराइड की तो वन ही होती है, तो हम वही करेंगे। मैग्नीशियम मतलब एम जी, क्लोराइड मतलब क्लोरीन सी एल, मैग्नीशियम की वैलेंसी है दो और क्लोराइड मतलब क्लोरीन की वैकेंसी वैलेंसी है वन। प्लस माइनस साइन का भी हम कुछ नहीं देखेंगे, सिंपल एज it is उनकी वैलेंसी लिखेंगे कि वो कितना इलेक्ट्रॉन ले रहे हैं या कितना इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं। उसके बाद हमें क्या करना होता है, अपना क्रॉस मल्टीप्लाई हम करेंगे, फिर सीक्वेंस में लिखेंगे। एम जी के नीचे क्या है वन, तो वन तो हम लिखेंगे नहीं, और सी एल आ जाएगा उसके नीचे टू, तो ये हो गया आपका M G C L two मतलब मैग्नीशियम क्लोराइड। तो समझ में आया, इस तरह से हमें ये अपने फॉर्मूले बनाने होते हैं। अभी हम कुछ और फॉर्मूले देखते हैं, जैसे एल्युमिनियम ऑक्साइड है ना। अब देखिए एल्युमिनियम का लिखेंगे आप ए एल, ऑक्साइड का लिखेंगे ओ। जितने भी ऑक्साइड हैं, सल्फाइड हैं, कार्बोनेट हैं, इनकी वैलेंसी दो ही होती है। और एल्युमिनियम की वैलेंसी हमने देखी थी, उसकी कितनी होती है, तीन। एक बार मैं आपको फिर से दिखा देती हूँ। देखिए यहाँ पर ये रहा एल्युमिनियम, इसकी वैलेंसी है तीन, और जो हमारा ऑक्साइड था शायद, तो उसकी वैलेंसी है हमारी दो, है ना। तो ये हम यहाँ पर अब रखेंगे, एल्युमिनियम के नीचे तीन लिखा और ऑक्साइड के नीचे दो लिखा और हमने क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, तो हमारा फॉर्मूला क्या बनेगा, ए एल टू, कोई क्रॉस मल्टीप्लाई में ए एल के साथ टू है और ऑक्सीजन के साथ आ जाएगा थ्री, तो ये हमारा फॉर्मूला बन गया किसका, एल्युमिनियम ऑक्साइड का। तो समझ में आया, इस तरह से हम ये जो है, अगर आपको टेबल अच्छे से याद है तो आप इस तरह से फॉर्मूले जो हैं वो बना सकते हैं, बस उनकी वैलेंसी आपको पता होनी चाहिए। जैसे अब हमें बनाना है कैल्शियम ऑक्साइड का, तो कैल्शियम को बोलते हैं सी ए और ऑक्साइड तो होता है आपका ओ, और कैल्शियम की भी वैलेंसी कितनी होती है, वो होती है प्लस टू, तो कैल्शियम की वैलेंसी हो गई दो और ऑक्साइड की वैलेंसी भी दो होती है, और जब इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो दोनों के नीचे दो आ जाएगा, मतलब सी ए टू ओ टू। तो ये हमारा कैल्शियम ऑक्साइड का फॉर्मूला हो गया। तो बिल्कुल, और इसको फिर हम सिंप्लीफाई करके ये टू जो है ये इस टू से कैंसिल आउट हो जाएगा और ये बन जाएगा आपका सी ए ओ कैल्शियम ऑक्साइड। अब हम कुछ और कंपाउंड के फॉर्मूले देखते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा है क्या, सोडियम नाइट्रेट। सोडियम का क्या होता है एन ए, नाइट्रेट का क्या होता है, अभी हमने पीछे देखा था एन ओ थ्री। याद रखिएगा नाइट्रेट का कितना होता है एन ओ थ्री। तो हमने सिंपली पहले इनके फॉर्मूले के सिंबल लिखे, और जो सोडियम होता है उस पर क्या होती है आपकी एक वैलेंसी प्लस की, और नाइट नाइट्रेट पे आपकी माइनस वन की वैलेंसी होती है, तो दोनों की वैलेंसी एक एक हो गई। अब इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो वन वन तो नीचे लिखेंगे नहीं, तो सीधा सा फॉर्मूला बन जाएगा N A N O three sodium nitrate. याद रखेंगे नाइट्रेट में एन ओ थ्री, उसके बाद अगर मुझे फॉर्मूला बनाना है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का, तो कैल्शियम का क्या लिख देंगे, सिंबल सी ए, और हाइड्रोक्साइड का कितना होता है, ओ एच। कैल्शियम की वैलेंसी कितनी होती है, हमने देखा था प्लस टू होती है और ऑक्साइड की माइनस वन होती है। अब हमें इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई करनी है तो सी के नीचे तो कुछ नहीं आएगा क्योंकि उसके साथ क्या लिखा हुआ है आप देखेंगे सी के क्रॉस में क्या है, वन है, तो इसके नीचे तो कुछ नहीं आएगा। और ओ एच के साथ क्या है, वो आपका टू है, तो इस तरह से सी ए ओ एच टू ये आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला बन जाएगा। ठीक है, आगे हम कुछ और देखते हैं, जैसे सोडियम कार्बोनेट। अब अगर हमें सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मूला बनाना है तो सोडियम का क्या हो गया, एन ए। कार्बोनेट का भी हमने अगर आपको टेबल याद है तो बताया था क्या होता है, सी ओ थ्री। और सोडियम पर कितनी वैलेंसी होती है, एक। और कार्बोनेट हो चाहे आपके सल्फाइड हो चाहे ऑक्साइड हो, इन सब पर दो वैलेंसी होती है। अब हमें इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई करनी है तो N A two N A जिसके साथ क्रॉस में जो आता है वही हम लिखेंगे, N A two C O three, क्योंकि वन है तो ऐसे ही रह जाएगा, तो फॉर्मूला हो गया N A two C O three sodium carbonate का। देखिए इसके बाद हम सेम एज it is बता सकते हैं किसका, अमोनियम सल्फेट का। वो हम कैसे लिखेंगे, अमोनियम का मैंने आपको क्या बताया टेबल में एन एच फोर, और सल्फेट का क्या होता है एस ओ फोर। वो टेबल आपको याद करनी पड़ेगी, उसके बाद आप आसानी से कर लेंगे। अमोनियम का फॉर्मूला क्या बताया था, एन एच फोर, और सल्फेट होता है एस ओ फोर, जबकि सल्फाइड होता है एस ओ थ्री। और सल्फेट पर हमारी कितनी वैलेंसी होती है, माइनस टू की, तो इसकी वैलेंसी इसके नीचे लिखेंगे। और अमोनियम पर आपने देखी होगी प्लस वन, तो मतलब उसकी वैलेंसी एक है। अब हमें इनकी क्या करनी है, क्रॉस मल्टीप्लाई करनी है, तो ये हो जाएगा formula N H four bracket में क्रॉस मल्टीप्लाई में जो लिखा होता है वही इसके नीचे आ जाएगा एन एच फोर टू, और यहाँ पर एस ओ फोर, क्योंकि इसके साथ तो वैलेंसी वन है तो उसको हम एज it is छोड़ देंगे। तो फॉर्मूला बन गया आपका अमोनियम सल्फेट का N H four two S O four. अगर ये आपको पता है तो आप फॉर्मूला वहाँ पर एग्जाम में बना लेंगे जैसे वो आपसे पूछेगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया है, इसको भी हम सॉल्व करने की कोशिश बोल करते हैं। इन्होंने बोला कि एक एलिमेंट है X, form an oxide with formula X two O three, है ना। इसने एक फॉर्मूला बनाया क्या, एक्स टू ओ थ्री का, तो पहले एक्स रहा होगा, ओ रहा होगा। अब देखिए क्रॉस में बनते हैं, जो नीचे आता है लिखा हुआ क्रॉस में आता है, इसका मतलब टू यहाँ रहा होगा और ओ हमारा यहाँ रहा होगा, है ना। ओ के साथ जब थ्री लगा हुआ है इसका मतलब ये यहाँ पर थ्री ऐसे रहा होगा, तभी तो ये फॉर्मूला बना होगा एक्स टू ओ थ्री। तो यहाँ पर ये पूछ रहा है मुझे वैलेंसी बतानी है एक्स की, तो एक्स की वैलेंसी कितनी हो जाएगी, थ्री, क्योंकि जिसकी जो वैलेंसी होती है वो हम उसके नीचे लिखते हैं और उसके बाद क्रॉस मल्टीप्लाई में वो दूसरा आ जाता है। तो सेम ऐसे यहाँ पर एक्स की वैलेंसी पूछ रहा था, तो एक्स की वैलेंसी तो हमारी कितनी हो गई यहाँ पर तीन हो गई जब हमने इसको खोला।
अब इसी में सेकंड में क्या पूछा है, राइट the formula हो जब हम इस एक्स के साथ क्लोराइड लगाएंगे, सल्फेट लगाएंगे, नाइट्रेट लगाएंगे या फॉस्फेट लगाएंगे। अब देखिए, जब मैंने एक्स के साथ, मुझे वैलेंसी पता चल गई एक्स की कितनी है, तीन है। जब मैंने क्लोराइड लगाया सी एल और उसकी वैलेंसी कितनी होती है एक, तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा मेरा, ये क्रॉस मल्टीप्लाई में जाएंगे, एक्स के साथ तो वन आएगा एज it is रह जाएगा और सी एल के साथ थ्री आ जाएगा, तो फॉर्मूला बन गया एक्स सी एल थ्री। अब ऐसे ही मुझे फॉर्मूला बनाना है सल्फेट के साथ, तो एक्स सल्फेट क्या होता है एस ओ फोर है ना, और इस एक्स पर तो मुझे वैलेंसी पता चल गई है तीन है, और सल्फेट पर आपको वैलेंसी पता ही होती है वो दो होती है। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो X two S O four bracket में करके थ्री आ जाएगा, जैसा कि यहाँ पर लिखा भी है। सेम ऐसे ही हमने क्या करा, नाइट्रेट के साथ बना ली। नाइट्रेट क्या होता है एन ओ थ्री और उस पर माइनस वन चार्ज होता है, सेम एज it is लिखा। सेम ऐसे ही यहाँ पर हमने क्या करा, फॉस्फेट के साथ बना दी, जो कि आपका क्या होता है पी ओ फोर, और इस पर कितनी वैलेंसी होती है वो आपकी माइनस थ्री होती है। इसका मतलब ये तीन इलेक्ट्रॉनों को लेता है। तो इस तरह से हमने इसका फॉर्मूला भी बना लिया एक्स पी ओ फोर। तो इस तरह से ये आप केमिकल फॉर्मूले बनाते हैं। अगर आपको ये टेबल अच्छे से याद है, ये वाली टेबल, तो आप केमिकल फार्मूला बना लेंगे। पता होना चाहिए कि कार्बोनेट को हम सी ओ थ्री बोलते हैं, सल्फेट को हम एस ओ फोर बोलते हैं। कार्बोनेट हो चाहे सल्फेट हो चाहे ऑक्साइड हो चाहे सल्फाइड हो, इन सब पर क्या होती है वैलेंसी दो ही होती है, वो भी माइनस के साथ। याद क्या रखना है, नाइट्राइड और फॉस्फेट, नाइट्राइड और फॉस्फेट पर वैलेंसी होती है तीन, और नाइट्राइड का फॉर्मूला होता है एन पावर के ऊपर थ्री चला जाता है जितनी उसकी वैलेंसी है, और फॉस्फेट का होता है पी ओ फोर। और एक फार्मूला और यहाँ पर याद रखना है आपको, नाइट्रेट का एन ओ थ्री, कार्बोनेट का एच सी ओ थ्री। तो इस तरह से ये चीज़ें भी आपको अच्छे से याद रखनी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये पूरा। मुझे लगता है अच्छे से क्लियर हो गया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ उसको लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहें।